हेलो नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग। सत्तर bpsc का जो हम लोग का संभव है चल रहा था उस सीरीज में अगला पड़ाव हम लोग का ये प्रैक्टिस सेट है। आज हम लोग एक फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट हम लोग का जारी रहेगा, लगभग दस ऐसे सेट है जो हम लोग तो करेंगे और इसके माध्यम से हम अपनी जो सत्तर bpsc है उसको बूस्ट करने की कोशिश करेंगे, राइट। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, राइट। अब इसमें दिया हुआ स्टेटमेंट, भारत में सबसे प्राचीन और पठनीय शिलालेख मौर्य सम्राट अशोक के हैं। सबसे जो अभी तक शिलालेख मिला हुआ है वह चंद्रगुप्त सॉरी अशोक सम्राट का है, चंद्रगुप्त मौर्य का भी मिला हुआ है। तो अशोक सम्राट का जो मिला हुआ है आमतौर पर ईसा पूर्वी तीसरी शताब्दी में, यानी दो सौ अस्सी के आसपास बीसी पहले, राइट। तो उसके आसपास जो मिली हुई है उसमें किस लिपि में और किस भाषा में है, राइट, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो स्टेटमेंट दिया हुआ है, एम नंबर में दिया हुआ है क्या, खरोष्टी लिपि होगा और भाषा जो होगा अर्धमगही होगा क्या, राइट। बी नंबर में दिया हुआ है ब्राह्मणी लिपि होगा, प्राकृतिक भाषा होगा क्या। सी नंबर में दिया हुआ है खरोष्टी लिपि तथा प्राकृतिक भाषा होगा क्या, और डी नंबर में दिया हुआ है ब्राह्मणी तथा पाली, राइट। तो उस समय जो चलता था, जो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में जो चलता था सबसे ज्यादा जो प्रचलित है, या उस समय जो बोले महाजनपद काल, राइट। तो महाजनपद काल में अधिक जो चलता था प्राकृतिक भाषा चलता था, राइट। तो प्राकृतिक भाषा चलता था और लिपि क्या थी अधिकतर जो अशोक के जो शिलालेख मिले हुए हैं वो क्यों ना पश्चिमोत्तर भारत में हो या मध्य भारत में हो, राइट। तो वो सारे के सारे अधिकतर जो मिले हुए हैं ब्राह्मणी लिपि में, लेकिन जो पश्चिमोत्तर भारत में है वो मिले हैं खरोष्टी लिपि में, राइट। जो खरोष्टी लिपि था वो दाएं से बाएं की तरफ लिखा जाता था, एक वही अपवाद है, लेकिन उसका ज़्यादा प्रचलन नहीं हुआ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राइट। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जो लिपि हो जाएगा ब्राह्मणी और भाषा क्या हो जाएगा प्राकृत, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। सेकेंड नंबर क्वेश्चन मिलान के लिए दिया हुआ है। हम इसमें मिलान करेंगे हम लोग। इसमें जो प्राचीन स्थान है उसमें कौन कौन से चीज़ कहाँ मिले हुए हैं ये भी ध्यान में रखना है, और इन प्राचीन स्थानों का जो अभी वर्तमान में जिनका नाम अलग है वो कौन कौन से किस स्थान पे हैं उनको मिलान करना है, राइट। तो देखते हैं ए नंबर में चिरांद दिया हुआ है। चिरांद जो है कहाँ पे, बिहार में वो मिला हुआ है। नौपाषाणीन काल जो स्थल है वहाँ से हड्डी के औजार भी मिले हुए हैं, राइट। तो वो कहाँ हो जाएंगे चिरांद, वो हो जाएंगे बिहार में, राइट। अब आते हैं बुर्जहोम। बुर्जहोम से क्या मिला हुआ है, वहां पर गर्त मिला हुआ है, मतलब कि जो गड्ढा होता है पहाड़ी इलाकों में, बर्फबारी वाले इलाकों में गड्ढा बना करके वहां लोग रहते थे। तो बुर्जहोम कहाँ हुआ है, ये है आपको जम्मू कश्मीर में, राइट।
कोल्डीवा, कोल्डीवा कहाँ हो जाएगा? उत्तर प्रदेश में। पिकली हल कहाँ हो जाएगा? कर्नाटक में, राइट। इस आधार पर देखेंगे कोल्डीवा उत्तर प्रदेश, राइट। अब कौन सा बच गया? उतनूर जो बच गया, उतनूर बच गया जो आंध्र प्रदेश में। मिलान करने में सबसे पहले देखिए जो हमें आता है सबसे पहले उसका मिलान करेंगे और जो हमें नहीं आता है उसको बाद में रखेंगे, ताकि हमारा एक दो अगर मिल जाता है तो हमारा हम आंसर उसको सही कर ले जाएंगे, राइट। तो इस आधार पर देखें कि एक का कितना हो जा रहा है, तीन हो जा रहा है। एक का इसमें कहाँ दिया हुआ है तीन, एक ही ऑप्शन से हम लोग पकड़ लेंगे, एक ऑप्शन से हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जा रहा है, राइट। इस आधार पे हमारा आंसर क्या हो गया, डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, तीन नंबर क्वेश्चन ये दिया हुआ है, मोहनजोदाड़ो से प्राप्त जो महान स्नानागार है उसका परिणाम क्या था। मतलब कि जो स्नानागार मिला हुआ है उसका लंबाई क्या था, चौड़ाई क्या था, गहराई क्या था, राइट। तो इसमें देखते हैं क्या बारह दशमलव आठ आठ मीटर लंबाई थी, सात दशमलव एक मीटर चौड़ाई और दो दशमलव चार तीन मीटर उसकी गहराई थी। इसमें आप लोग देखिए और आंसर पिक आउट कीजिए, राइट। अगर हम चारों ऑप्शन पढ़ते हैं तो टाइम ज़्यादा लग जाएगा और डेढ़ सौ क्वेश्चन है, ठीक। तो हम लोग का सेशन बहुत लंबा हो जाएगा। तो कोशिश करेंगे कि आप लोग इस पर देखें और अपनी नज़रें दौड़ाएं और कोशिश करें कि उसमें आंसर को पिक आउट करें तब तक जब तक कि हम आंसर नहीं बता देते हैं, राइट। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, डी नंबर हो जाएगा। जो उसकी लंबाई थी 11.88 मीटर थी, राइट, और उसकी जो चौड़ाई थी 7.01 मीटर थी और उसकी जो गहराई थी 2.43 मीटर थी, राइट। तो इस आधार पर देखें तो इसका आंसर क्या हो जाएगा स्नानागार का, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, राइट। तो इसका डी नंबर ऑप्शन हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर नंबर है, हड़प्पा सभ्यता से किस धातु युग से संबंधित मानी जाती है, राइट। तो हड़प्पा सभ्यता किस धातु से, किस धातु युग से माना जाता है? तो इसमें देखिए कौन कौन धातु, कांस्य युगीन दिया हुआ है, ताम्र पाषाण युगीन दिया हुआ है, लौह युगीन दिया हुआ है और नौ पाषाण युगीन दिया हुआ है। आप लोग आंसर पिक आउट कीजिए।
राइट। तो <clears throat> इस आधार पर देखें तो अगर हिस्ट्री के आधार, आधार पर देखें जो साक्ष्य मिले हुए हैं उसके आधार पर सबसे पहले क्या होता है, पूरा पाषाण होता है, उसके बाद मध्य पाषाण काल हो जाता है, उसके बाद नव पाषाण काल हो जाता है, नव पाषाण काल के बाद हो जाता है ताम्र पाषाण, और ताम्र पाषाण के, के बाद हो जाता है कांस्य युगीन, राइट। और कांस्य युगीन के बाद हो जाता है लौह युग, राइट। अब आता है कि इसमें आंसर क्या होगा, तो इस आधार पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, कांस्य युगीन हो जाएगा। तब फिर क्वेश्चन आता है कि ताम्र पाषाण युगीन क्यों नहीं होगा, राइट, और हड़प्पा सभ्यता को कांस्य युगीन क्यों बोलते हैं। तो देखिए ये ताम्र पाषाण जो है ये प्रथम तत्व हो गया, राइट। इसके ये कांस्य जो है मिश्रण, मिश्रण धातु है। तो पहले लोगों को एक तत्व मिला, उस तत्व से औजार बनाए, जो तांबा होता है उतना हार्ड नहीं होता है, राइट। जब इस तांबा का मिश्रण हो जाता है, इसमें एक सूत्र भी होता है, तीन चार ऐसे धातु होते हैं जो उनको एक सूत्र के रूप में हमने उसको बैठाया हुआ है। तो इसमें जो कांस्य होता है हमने बैठाया हुआ काता टी, कांसा को क्या बोलेंगे, काता टी, राइट। का से काता, का से हो जाता है कासा, और ता से तांबा और टीन, तांबा और टीन को मिला करके जो धातु बनती है उसे कांस्य बोलते हैं, राइट। तो उस समय जो हड़प्पा सभ्यता जिस समय चल फल फूल रही थी उस समय ये धातु में मिल रहे थे, इस आधार पर कहा गया कि वो जो सभ्यता थी कांस्य युगीन थी, क्योंकि इस ये हड़प्पा से थोड़ा सा पहले जो है तांबा का खो, खोज हो चुका था, राइट। तो इस आधार पर हमारा आंसर क्या हो गया, कांस्य युगीन हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, शूद्र शब्द का प्रयोग सबसे पहले किस ऋग्वेद में, किस अध्याय में, ऋग्वेद के अध्याय किस अध्याय में शूद्र का प्रयोग किया गया है, राइट। तो ये कुछ ऐसे हैं एक से दस तक जो ऋग्वेद के भाग हैं उसको याद करना पड़ेगा कि किस भाग में क्या है। तो इसका आंसर जो होगा वो दसम होगा, राइट। दसम जो भाग है उसमें शूद्र शब्द का प्रयोग किया गया है, राइट। जैसे चार वर्णों का प्रयोग होता है ऋग्वेद में, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो शूद्र का जो प्रयोग किया गया है वो दसम भाग में किया गया है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि जनपद शब्द का पहली बार उपयोग किसमें किया गया है। तो इस आधार पे देखें तो इसका आंसर हो जाएगा डी। और जनपद शब्द का पहली बार प्रयोग किसमें किया गया है, तो इसका किया गया है ब्राह्मण ग्रंथों में, राइट। हालांकि जन शब्द का प्रयोग सबसे पहले चारों ऋग्वेदों में किया गया है। जन का मतलब कबीलाई समूह से था, राइट। और जो उसके बाद जनपद बना था, जनपदों का क्या है, ब्राह्मणों ग्रंथों में इसका प्रयोग किया गया है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
नेक्स्ट सात नंबर क्वेश्चन हो जाता है जैन धर्म के संदर्भ में इसमें कथन को चूज करना है, राइट। जैन धर्म के सिद्धांत के प्रचार प्रसार के लिए पाली भाषा का, पाली भाषा को अपनाया गया था, राइट। बिहार वाले जो क्षेत्र थे उसमें पाली भाषा का प्रयोग हो रहा था, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? जैन धर्म के सिद्धांत के लिए क्या पाली भाषा का प्रयोग हो रहा था उस समय, क्या पाली भाषा थी? दूसरा नंबर, अधिकांश जैन धर्म से संबंधित जुड़े साहित्य की रचना अर्धमगही में किया गया, राइट। क्या ये स्टेटमेंट सही है? थर्ड नंबर, छठी शताब्दी में पाटलिपुत्र में जैन ग्रंथों के संकलन का काम पूरा किया गया, क्या ये स्टेटमेंट सही है? नेक्स्ट, जैन धर्मावलंबियों ने कन्नड़ भाषा के विकास में पर्याप्त योगदान दिया, क्या ये स्टेटमेंट सही है? इस आधार पर आप लोग आंसर पिक आउट कीजिए। तो इस आधार पर हम लोग देखते हैं कि जो जैन धर्मावलंबी जो थे, जैसे याद होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने संलेखना पद्धति से कहाँ अपनी अपने आप को कैवल्य की प्राप्ति की, मतलब कि अपन उसने अपना देह देह को कहाँ पे त्याग किया, तो वो श्रवण बेल श्रवण बेलगोला, वो कहाँ है श्रवण बेलगोला? कर्नाटक में। तो जैन धर्मियों ने कन्नड़ भाषा में अपनी जो पर्याप्त विकास में पर्याप्त भूमिका निभाई थी, तो इस आधार पर चार नंबर को स्टेटमेंट तो सही हो जाता है। अब आते हैं जय एक नंबर, इस समय पाली भाषा नहीं थी। इससे पहले वाले जो क्वेश्चन था उसमें अशोक वाला, जिसमें हम लोग ब्राह्मणी लिपि देखे थे और प्राकृत, तो उस समय अधिकतर जो भाषाएं चलती थी वो प्राकृत भाषा में चलती थी। इस आधार पर ये स्टेटमेंट जो है ये गलत हो गया, राइट। अधिकांश जैन जैन से जुड़े साहित्य की रचना अर्धमगही में, जब कुछ दिनों के बाद, बहुत दिनों के बाद जब बंटवारा हो जाता है श्वेतांबर और दिगंबरों में, तो जैन धर्म से के साहित्यों की रचना होना शुरू हो जाती है। तो उस समय उस समय क्या हो रहा है, अर्धमगही का प्रयोग हो रहा है। अर्धमगही का जो क्षेत्रीय लैंग्वेज के रूप में प्रयोग होता था उस समय, राइट। तो इस आधार पर यह स्टेटमेंट सही हो जाता है। और तो इस आधार पर देखें तो ये चार नंबर सही हो गया और दो नंबर सही हो गया, तो हमारा आंसर क्या निकल गया कि हमारा आंसर हो गया तीन नंबर। अब आते हैं तीन नंबर पे, पाटलिपुत्र में जैन ग्रंथों का संकलन हुआ था क्या? नहीं, पाटलिपुत्र में नहीं हुआ था। कब हुआ था, कहाँ हुआ था? तो छठी शताब्दी में, शताब्दी पूर्व नहीं, शताब्दी में, वल्लभी में, वल्लभी में आपको सम्मेलन हुआ था, वहीं पर हुआ था, गुजरात में वल्लभी में। तो ये गलत हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यूरोपीय भाषाओं में अनु अनुवादित होने वाली प्राचीनतम साहित्य ग्रंथ कौन सा है, राइट। सबसे पहल का जो भारतीय ग्रंथ है वो अंग्रेजों ने कि, किसको अनुवाद किया था, राइट। तो क्या अभिज्ञान शाकुंतलम को किया था, या भागवत गीता को किया था, क्या आर्यभट्टीय किया था, क्या सुश्रुत को किया था? क्वेश्चन ये भी हो जाएगा कि इनके लेखक कौन है, राइट। तो जो सबसे पहले यूरोपीय भाषा में इसका प्रयोग किया गया था।
उसका आंसर क्या हो जाएगा? अभिज्ञान शाकुंतलम हो जाएगा, राइट। सॉरी दोस्तों, कुछ कॉल आ गया था इमरजेंसी, राइट। तो हम लोग कहाँ थे? हमारा आंसर क्या हो जाएगा? अभिज्ञान शाकुंतलम हो जाएगा, राइट। अब आता है कि अभिज्ञान शाकुंतलम के रचयिता कौन है? तो कालिदास है, राइट। और भगवत गीता इसका सबसे बड़े पैमाने पर क्या हुआ है? इसका अनुवाद हुआ है विश्व में, राइट। अब आते हैं सुश्रुत संहिता। सुश्रुत संहिता किसने लिखा था? तो याद होगा भाई साहब, चरक, नहीं सॉरी, सुश्रुत संहिता कौन लिखे थे? जीवक लिखे थे। चरक का चरक संहिता हो जाएगा और सुश्रुत का क्या हो जाएगा? जीवक, राइट। अब आते हैं आर्यभट्ट का। तो आर्यभट्टियम क्या लिखा था? आर्यभट्ट। आर्यभट्ट किससे थे? गणितज्ञ थे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, पाल शासक धर्मपाल ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी क्या? क्या ये स्टेटमेंट सही है? आप लोग बताएंगे हमको। दो नंबर स्टेटमेंट क्या कह रहा है? पाल शासक देवपाल के विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी क्या? क्या ये स्टेटमेंट सही है? ध्यान देंगे। पाल शासक बौद्ध मत, बौद्ध मत के संरक्षक थे। चार नंबर में पाल शासकों ने ब्राह्मणों को खूब दान दिए, राइट। तो इसका आंसर क्या होगा हम लोग देख लेते हैं। जो पाल शासक थे, जो पाल शासक धर्मपाल ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना नहीं की थी। धर्मपाल ने किसकी की थी? तो वो जो भागलपुर में है, कौन सा भाई भागलपुर में आप लोग बताने की कोशिश करें। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो गुप्त शासक छठी शताब्दी में गुप्त शासक कुमार प्रथम ने की थी, राइट। अब आते हैं तो इस आधार पर ये हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है, राइट। जो विक्रमशिला धर्मपाल ने किसका की थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। अब राइट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाल शासक देवपाल ने विक्रमशिला की स्थापना की थी क्या? नहीं, तो ये तो जब धर्मपाल ने कर दिया तो ये कैसे देवपाल करेंगे? तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। पाल शासक जो थे बौद्ध मत के संरक्षक थे, स्टेटमेंट सही है, राइट। और पाल शासकों ने ब्राह्मणों को खूब दान दिए थे, ये भी स्टेटमेंट सही है। अब क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि क्या जो पाल शासक थे वो बौद्ध मत के तो संरक्षक थे, लेकिन किस शाखा के थे? वज्रयान के थे, हीनयान के थे या महायान के थे, राइट। तो ये सबसे ज्यादा जो दिए थे संरक्षण वो किसको दिए थे? तो महायान वाले को दिए थे, राइट।
और ने जो अगला लेवल देखे वो वज्रयान को दिए थे। वज्रयान में जादू टोना से संबंधित है, यही वज्रयान सबसे ज्यादा पलायन किया तिब्बत वाले क्षेत्र में, राइट। इसका विस्तार सब जगह पर होगा। इस आधार पे हम देखें हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो गया, डी नंबर ऑप्शन हो गया। तीन और चार जो है हमारा सही है, सही क्वेश्चन पूछ रहा था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, किस चोल शासक ने गंगई चोल, गंगई गोंड चोल की उपाधि धारण की थी, राइट। एक दक्षिण बिहार भारत का चोल शासक राजा था, उसने अपनी राज्य अभिषेक करने के लिए गंगा के जल को लेना चाहा, लेकिन कुछ ऐसे राज्य थे जो उसका विरोध किए, उसके आधार पर जैसे पाल ओल थे ये लोग विरोध किए, तो उसने चढ़ाई करके उनको जीता और जीतने के बाद जब जीत गया ये सारे राज्य को तो वो एक उपाधि लिया गंगई चोल, गंगई गोंड चोल का, राइट। तो उसका आंसर कौन सा वो राज्य राजा था, वह था राजेंद्र प्रथम था, राइट। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, दिल्ली सल्तनत के किस शासक का मूल नाम उलू खां, राइट। ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है तो ध्यान में रखेंगे। उलू खां किसको बोले थे, थे? तो बलबन को बोलेंगे, राइट, बलबन को बोलेंगे। और कुतुबुद्दीन ऐबक कौन था आप लोग बताएंगे, इल्तुतमिश कौन था, इसमें गुलामों का गुलाम किसको बोलते हैं, राइट, आप लोग बताएंगे गुलामों का गुलाम किसे बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखते हैं, इसमें मिलान करने वाला है और आप लोग मिलान कर देंगे, कोशिश करते हैं मिलान करने की। सबसे पहले देखते हैं दीवान ए अर्ज। दीवान ए अर्ज क्या था, सैन्य विभाग था। और सैन्य विभाग किसने किया था आप लोग बताएंगे। दीवान ए बंदगान ये दास था, राइट। दीवान ए इंसा क्या था, इंसा, दीवान ए इंसा जो था वो राजकीय पत्राचार था, राइट। और दीवान ए रिसालत जो था वो धार्मिक था। इस आधार पे देखें तो हमारा आंसर क्या होगा, एक का देखें तो दो, एक का दो, दो जगह पे है, इससे हमारा आंसर पिक आउट नहीं हो पा रहा है। अब देखते हैं दीवान ए इंसा, दीवान ए इंसा राजकीय यानी चार, दो का चार, यहाँ भी दो का चार है। देखिए भाई साहब ऐसा ही कठिन क्वेश्चन बनाया जाता है। दो को तो आप जानते हैं, दो से आप आंसर नहीं निकाल पाएंगे। अब तीसरा देखते हैं, अब देखते हैं सी का, सी का एक हो जाता है, तो यहाँ में देखिए सी का एक यहाँ यहाँ तीन है, तो इस आधार पे देखिए तो हमारा डी नंबर ना होकर के ए नंबर हमारा आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तेरह नंबर, कह रहा है मुगल कालीन जो प्रशासनिक व्यवस्था थी, निम्न कथनों पर विचार करना है। मुगल कालीन जो प्रशासनिक व्यवस्था थी उसमें से कौन सही है, राइट। जो मीर बख्शी था मुगलकालीन साम्राज्य की गुप्तचर और सूचना के सेवाओं का प्रमुख होता था, क्या यह स्टेटमेंट सही है आप लोग बताने की कोशिश करें। मुगल काल में गुप्तचर अधिकारियों को वाकिया नवीस कहा जाता था, क्या यह स्टेटमेंट सही है?
मुगल काल में सूचना अधिकारियों को बरीद कहा जाता था। हमें तो जहां तक याद आ रहा है जो वाकिया नबीस है ये कहाँ था, मराठा में था, तो इस आधार पर तो ये स्टेटमेंट सही हो गया। अब जैसे ये दो दो जैसे स्टेटमेंट काट रहे हैं तो देखिए कहाँ कहाँ है, यहाँ भी दो है और यहाँ भी दो है, इस आधार पे ये स्टेटमेंट दोनों कैंसिल हो गया। अब रही बात कि ये तीन नंबर सही है कि नहीं है, राइट। तो इस आधार पे आप लोग बताएं कि तीन नंबर क्वेश्चन सही है कि नहीं है। <clears throat> मुगल कालीन में तो कहा जाता था ऊपर एक नंबर तो सही है, तीन नंबर आप बताएं। <clears throat> राइट, तो ये जो मुगल काल में सूचना अधिकारी को बरीद नहीं कहा जाता था, यहीं पे कह दिया गया है मुगल कालीन साम्राज्य की जो गुप्तचर व्यवस्था जो थी और सूचना के दोनों को मिलाकर के सेवाओं को मीर बख्शी कहलाता था। मीर बख्शी के अंतर्गत एक दो अधिकारी होते थे, एक बरीद होता था और एक सूचना के लिए अलग होता था। इस स्टैंड पे ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाता है, तो हमारा बचा कौन, ए नंबर। ऑप्शन क्या हो जाएगा, आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें मिलान करने वाला है, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जो जो क्वेश्चन अगर आता है मिलान करने वाला तो उससे समझिए कि माइंड सेट जो होता है ना वो विकसित होता है, उससे अधिक क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में सहूलियत मिलती है। तो जो क्वेश्चन इस टाइप के आए तो उसे कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा उस पर थोड़ा ध्यान से देखें। चलिए देखते हैं, विजयनगर का पहला वह कौन शासक था जिसने बहमनियों से गोवा को छीन लिया, राइट। तो इस आधार पे देखें तो सबसे पहले कौन था, पहले सबसे पहले जान ले कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब होती है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में होती है और किसने करता है, तो हरिहर एवं बुक्का दो भाई थे, उन्हें दोनों दोनों ने मिल करके की थी, राइट। अब आते हैं कि किसने जो गोवा को छीन लिया बहमनियों से, तो जो हरिहर द्वितीय थे इसने विजयनगर से छीन लिया, तो एक का हो गया तीन, राइट। किस शासक के दरबार में अष्ट दिग्गज कवियों का आश्रय होता था? क्वेश्चन भाई साहब बहुत महत्वपूर्ण है क्वेश्चन। तो यहाँ अष्ट दिग्गज हो गया, तो ये अष्ट जो दिग्गज थे ये कवि लोग थे, विद्वान लोग थे। अब क्वेश्चन ये आता है कि अष्ट प्रधान की कंसेप्ट जो है वो किस काल में थी, कि किस साम्राज्य में थी? तो अष्ट जो प्रधान थे वो शिवाजी के अष्ट जो मंत्री थे उन लोगों को अष्ट प्रधान बोला जाता था, तो वो हो जाएगा। तो इसमें कौन था, इसमें कृष्ण देवराय, कृष्ण देवराय था, राइट। इसमें कृष्ण देवराय था, तो ये आपको बी का चार हो जाएगा। किस शासक के काल में यात्री अब्दुल रजाक ने विजय की विजयनगर की यात्रा की? तो अब्दुल जो रजाक है वो कहाँ का था, शासक था, और उसने कब किया था?
राइट। तो इसमें देखते हैं ये किया था प्रथम के, बुका प्रथम के शासनकाल में। विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना दूत भेजा था? आप लोग बताएं। इस आधार पे देखें तो हम क्या हम लोग अपना आंसर बना पा रहे हैं? ए का तीन और बी का चार, ए का तीन बी का चार, ए का तीन बी का चार, इससे हमारा आंसर नहीं निकल पा रहा है, राइट। राइट, सॉरी देवराय द्वितीय होगा यहाँ पे इसका। अब क्या इस पे हम लोग निकाल पा रहे हैं? तो सी का एक, सी का दो हो जाता है। हाँ, जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? तो ये फिरोज शाह ने की थी, फिरोज शाह तुगलक ने की थी। अब तो एफ का पाँच, एफ का पाँच किसमें है? इसमें है, राइट। एफ का पाँच यहाँ भी है। और गुरुइल वाला जो था, गुरुइल महल की स्थापना किसने की थी? तो गुरुइल महल वाले ये हो जाएंगे मान सिंह। तो ई का हो जाएगा छः, ई वाला छः यहाँ भी है, यहाँ भी है, राइट, और पाँच यहाँ भी है। अब एक आते हैं ए का तीन, ए का तीन, बी का छः, बी नंबर आंसर जो होगा हमारा सही होगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ये भी मिलान करने वाला है। पुर्तगालियों ने गोवा पर अधि-, अधिकार स्थापित किया, तो पुर्तगालियों ने कब गोवा पर अधिकार स्थापित कर लिया? ये कर लिया आपको पंद्रह सौ दस ईस्वी में, राइट। पुर्तगालियों ने अपना पहला जो दुर्ग कहाँ पर स्थापित किया था? तो वो कोचिन में आया किया था। क्यों? कि कोचिंग में ही सबसे पहले चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा आया था, वहीं पे ही किया गया था। तो ये जो अपना कोठी कहाँ स्थापित किया? पंद्रह सौ तीन में, राइट। अब और है फ्रांसीसी फ्रांसीसी अल्मीडा, अल्मीडा को पुर्तगाली क्षेत्रों के लिए भारत का प्रथम वायसराय कब बनाया गया था, राइट। और नेक्स्ट आता है पुर्तगालियों ने गोवा को अपनी राजधानी कब बनाई? तो ये बनाई पंद्रह सौ तीस में। अब इस आधार पर देखते हैं ए का तीन हो जाएगा, बी का एक हो जाएगा और डी का चार हो जाएगा। ए का तीन, ए का तीन और डी का चार, यानी सी नंबर ऑप्शन, ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ देख लें फिर, राइट, बी का एक।
ठीक है, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ये भी मिलान करने वाला है। जो बंगाल का था, बंगाल का कौन था? तो मुर्शिद कुली खां था। अवध का कौन था? सादत खां था। और हैदराबाद का कौन था? निजामुल उल मुल्क था। और मैसूर का हैदर अली था, राइट। इस आधार पे देखें तो ए का तीन, ए का तीन दो जगह है, बी का दो, बी का दो, दो जगह है, तो इसलिए नहीं होगा इसमें से कोई भी। फिर नेक्स्ट देखना हैदराबाद, सी का चार, सी का चार यानी बी नंबर। अब हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक। अब इसमें टाइमिंग दे दिया है कि किसका टाइमिंग कब कब क्या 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 आ रहा है, राइट। अब देखिए आप लोग कि किसका टाइमिंग क्या रहा है। तो सबसे पहले याद रखें मुर्शिद कुली खां हो जाता है एक नंबर, यहाँ दिल्ली से उसको नवाब बनाकर भेजा जाता है। मुर्शिद कुली खां के बाद क्या होता है? शाह शुजा हो जाता है। शाह शुजा के बाद कौन हो जाता है? सरफराज होता है। सरफराज के बाद अलीवर्दी खां हो जाता है। अलीवर्दी खां कब तक रहता है? आपको सत्रह सौ छप्पन तक रहता है। इस आधार पर देखें तो एक चार तीन, एक चार तीन और दो, इस आधार पे हमारा क्या हो गया आंसर? सी नंबर आंसर हो गया, राइट। इसको क्रम से याद रखना है किसका टाइमिंग क्या है, आप लोग एक बार देख लेंगे। सत्रह से लेकर के सत्रह सौ सत्ताईस क्या हो जाता है आपको? मुर्शिद कुली खां हो जाता है। और सत्रह सौ सत्ताईस से लेकर के उनतालीस तक क्या हो जाता है? शाह शुजा हो जाता है, राइट। और उनतालीस से लेकर के चालीस, उनतालीस से चालीस एक सरफराज होता है और इसको हटा करके अलीवर्दी खां को बनाया जाता है। अलीवर्दी खां वहीं सत्रह सौ छप्पन तक रहता है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, अब कह रहा है रिंग फेस घेरे के नीति किसने अपनाई? सबसे पहले तो उसने क्या हड़प नीति अपनाई, बाद में आकर के तो सबसे पहले ये रिंग फेस मैंने घेर लो चारों तरफ से घेर करके और तब देखो कि किसको हड़पना है किसको क्या करना है। तो सबसे पहले रिंग ऑफ फेस की नीति कौन अपनाया था? तो वारेन हेस्टिंग था, राइट। इसका आंसर क्या हो जाएगा? वारेन हेस्टिंग। और पूछेगा जो हड़प नीति कौन था, तो ये आपको हड़प नीति था। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नीति कौन आया था? डलहौजी था। तो डलहौजी के कार्यकाल कब हो जाता है? ये आपको हो जाता है अठारह सौ पैंतालीस से लेकर के छप्पन तक हो जाता है, राइट। इस आधार पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फराइजी कौन थे? फराइजी कौन थे? तो फराइजी कौन थे? ये बंगाल में ही फराइजी आंदोलन हुआ था, राइट, अठारह सौ अट्ठाईस से लेकर के अठारह सौ छप्पन के आसपास में हुआ था। और इसके अंत में हर हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी लोग जो थे ये फराइजी थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो नायक थे मंगल पांडे, तो मंगल पांडे कहाँ से थे, उनको कब फांसी दी गई थी, इस पे एक बार हम लोग चर्चा करते हैं, राइट।
तो इन्होंने 28 मई अठारह को इन्होंने विद्रोह कर दिया, क्योंकि वहाँ कारतूस वाला आया था, वहीं पे सेंड गोली चलाई और मेजर जो था वो मर गया, राइट। तो ये और उनको फांसी कब दिया गया, वहीं पे पकड़ करके उनको फांसी दे दी गई, कब? 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को, राइट। अब क्वेश्चन ये भी पूछ देता है कि मंगल पांडे किस बैरक से थे और वो बैरक का क्या था, वो छानवी जो था वो नंबर कितना था, राइट। तो वो चौसठवीं इन्फेंट्री था, राइट। क्वेश्चन ये पूछा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें स्टेटमेंट बेसिस है, 19वीं शताब्दी के सामाजिक आर्थिक सुधार आंदोलन के कारण भारत का आधुनिकीकरण हुआ। सामाजिक आर्थिक धार्मिक आंदोलन के जड़ में बुद्धिवाद, मानववाद तथा वैज्ञानिक दृष्टिकोण के विचार थे जो आधुनिक के आधार माने जाते हैं, राइट। इस आधार पे देखें तो दोनों सही है, राइट। और कथन जो आर है एक ही व्याख्या कर रहा है कि 19वीं शताब्दी में, याद रखें अठारह सौ कुछ में, अठारह सौ कुछ में उनका जन्म होता है किनका, तो राजा राम मोहन राय, उन्हें आधुनिक भारत का पिता भी बोलते हैं। तो उन्होंने ये आंदोलन शुरू किया और उसमें धार्मिक आंदोलन के साथ साथ बोधि मानवता और वैज्ञानिक दृष्टिकोणवाद भी था। इस आधार पर देखें तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी मिलान करने वाला है। मिलान करने वाला जितना भी क्वेश्चन मिलिए समझिए कि हम लोग के लिए फायदा हो रहा है। ऐसे समझिए कि चार चार क्वेश्चन एक क्वेश्चन में सही हो रहा है। तो आज हम लोग तो प्रैक्टिस कर रहे हैं, जब हम एग्जाम हॉल में बैठेंगे तब तो हमें इसका अंदाजा होगा कि हम कितना अच्छा कर रहे हैं, जो पहले हम लोग प्रैक्टिस किए हुए हैं, राइट। अब इसमें देखते हैं मिलान करने में दिया है, कह रहा है कि बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी, राइट। आप लोग देखिए एक बार, तो बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना कब हुई थी, ये अठारह सौ तैंतालीस में हुई थी, 1843 में हुई थी, राइट। अब आता है ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी, ये तो सही है बावन में हुई थी। बॉम्बे एसोसिएशन की, ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कब हो रही है, तो ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन की स्थापना हो रही है अठारह सौ इक्यावन में। अब इस आधार पर देखें जो बांग्ला भाषी हो जाएंगे तो ये 1836 में हो जाएंगे, राइट। तो देखते हैं ए का कितना हो जा रहा है दो और बी का तीन, ए का दो बी का तीन, यही मिल जा रहा है, तो बी नंबर हमारा आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें भी सूची या मिलान करना है। गदर पार्टी याद आ रहा होगा आप लोगों को, लाला हरदयाल, सोहन सिंह भाकना, 1913। तो गदर पार्टी का स्थापना कहाँ होती है, ये आपको सैन फ्रांसिस्को में होती है, अमेरिका में। इंडिया हाउस, इंडिया हाउस 1905 याद आ रहा होगा, कौन थे, ब्रिटेन में, लंदन में इसका हो रहा है। तो घनश्याम क्या नाम था उनका, आप लोग बताएं। यूनाइटेड इंडिया हाउस की स्थापना कहाँ हो जाती है? ये अमेरिका में हो जाती है। अमेरिका में कहाँ? सिएटल में हो जाती है। और जो स्वदेश सेवागृह जो हो जाता है ये कनाडा में हो जाता है, राइट। अब इस आधार पे हम अपना आंसर मिलाए तो ए का तीन हो जाता है। इसमें एक ही मिला लिए तो हम लोग आंसर मिल गया। कहीं कहीं ऐसा होता है, भाग्य होता है भाई। तो इसके आधार पे देखें तो हमारा आंसर क्या हो गया, बी नंबर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें आता है चौबीस नंबर में दिया है कि एनी बेसेंट ने अप्रैल 1916 में मद्रास में ऑल इंडिया होम रूल की स्थापना की थी। क्या स्टेटमेंट सही है, आप लोग बताएं हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल बाल गंगाधर तिलक ने अपनी इंडिया होम रूल की स्थापना सितंबर 1916 में की थी। क्या ये सही है स्टेटमेंट? नेक्स्ट, तिलक ने अपनी पहली होम रूल लीग की मीटिंग बेलगांव कर्नाटक में की थी। ये स्टेटमेंट तो सही है, ये आप लोग बताएं, राइट। देखिए इसमें हुआ क्या था कि सबसे पहले याद रखेंगे होम रूल की स्थापना की माना जाता है एनी बेसेंट को, लेकिन जब सबसे पहले देखा जाए संस्था खड़ा करने की तो सबसे बड़े संस्था खड़ा कौन करते हैं? बाल गंगाधर तिलक। जो दक्षिण भारत वाले क्षेत्र है, दक्षिण पश्चिम वाले क्षेत्र, उसमें बाल गंगाधर तिलक करते हैं। क्वेश्चन एक नंबर ये हो जाता है, तो सबसे पहले करते हैं बाल गंगाधर तिलक। तो बाल गंगाधर जो तिलक करते हैं वो अप्रैल 1916 में कर देते हैं। एनी बेसेंट जो करती है वो सितंबर 1916 में कर देती है, राइट। तो इस आधार पर देखें तो ये स्टेटमेंट गलत, ये स्टेटमेंट गलत, ये केवल तीन स्टेटमेंट सही है, तो सी नंबर आंसर हो जाएगा सही। अब यहाँ रुकते हैं, क्वेश्चन ये और भी है, पूछता है किसका क्षेत्र सबसे ज्यादा था। पूछेगा कि जो इंडियन होम रूल की स्थापना हुई थी उसमें किसका क्षेत्र बाल गंगाधर तिलक वाले के सबसे ज्यादा था कि एनी बेसेंट वाला ज्यादा था। तो ध्यान रखेंगे सबसे पहले जो किए थे बाल गंगाधर तिलक तो उधरे सिमट कर रह गए थे, उसके बाद एनी बेसेंट करती है पूरे संपूर्ण भारत में, राइट। तो सबसे बड़ा क्षेत्र वो हो जाता। वहीं इंडियन होम रूल आगे आकर के 1920 में एक नई संस्था बनती है जिसमें गांधी जी भी जोड़ते हैं, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य की प्रस्ताव कब और कहां पारित कराया था, राइट। आप लोग बताएं। ए नंबर में दिसंबर 1928 में कांग्रेस कलकत्ता में, क्या ये सही है? नवंबर उन्नीस सौ उनतीस दिल्ली घोषणा में, दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस कांग्रेस लाहौर में। तो याद रखें पूर्ण स्वतंत्रता उन्नीस सौ उनतीस में कौन थे? जवाहरलाल नेहरू उसकी अध्यक्षता किए थे, राइट। तो इस आधार पर देखें तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी लाहौर अधिवेशन में हुआ था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1927 के प्रांतीय चुनाव में, 1927 के प्रांतीय चुनाव में कांग्रेस द्वारा मंत्रिमंडल का गठन किया गया था, राइट। कहाँ कहाँ जो है कांग्रेस का जो सरकार बन चुकी थी, राइट। तो उसमें दो ही ऐसे प्रांत थे जहां पर गवर्नमेंट नहीं बनी थी, एक में अर्ध गवर्नमेंट बनी थी, मतलब मिला जुला करके। तो वो प्रांत कौन थे? एक तो असम था और एक पंजाब था, जहां पर मुस्लिम लीग ने गवर्नमेंट बना ली, बाकी जगहों पर भारतीय इंडियन कांग्रेस ने बनाई थी, राइट। तो बॉम्बे में बन गया था, उड़ीसा में बन गया था, मद्रास में बन गया था, मध्य प्रांत में बन गया था, बिहार वाले जो क्षेत्र था इसमें बन गया था। और कहाँ नहीं बना था? तो पंजाब में नहीं बना था और असम में नहीं बना था, राइट। याद रखेंगे जो उत्तर पश्चिमी प्रांत है वहां भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के गवर्नमेंट बन गई थी। तो इस आधार पे अगर तीन और चार को काट देते हैं, तीन यहाँ भी है, जहीं फर्स्ट को फर्स्ट को देख ले, तीन यहाँ भी है, तीन यहाँ भी है और यहाँ चार भी है, सॉरी यहाँ छः को काटना है ना, यहाँ छः है, कट गया। इस आधार पे हमारा कौन सा बच गया? अगर हम लोग को कुछ नहीं आता है ना तो खाली काटने से समझे तो हमारा कुछ क्वेश्चन हल हो जाएगा। इस आधार पे देखें तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कांग्रेस कार्य समिति ने कब और कहां पर भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्ताव को अपनी स्वीकृति दी थी, राइट। ये 1942 में जब क्रिप्स मिशन चला जाता है उसके बाद ये प्रस्ताव लाया जाता है और उसमें ये बताया जाता है कि उनका तो विरोध करेंगे भारत छोड़ो, और जो जापानी आक्रमण हो रहा था उनसे बचने के लिए, राइट, उसमें बहुत नरसंहार टाइप का हो रहा था। तो ये कहाँ था? जुलाई 1942 में वर्धा में, राइट। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित करना है, राइट। अब इसमें देखते हैं, इसमें टाइम के अनुसार दिया हुआ है, राइट। इसमें मिलान कीजिए आप लोग, देखिए बताइए कि कौन कब कब थे, एक बार एक नजर दीजिए। तो सबसे पहले कौन थे? एक गांधी जी विरोध किए हुए थे और उपवास किए, जो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो जो भारतीय थे उनको अरेस्ट कर लिया गया था, उनके विरोध में उन्होंने किए थे। उसके बाद पाकिस्तान दिवस मनाया जाता है उन्नीस सौ बयालीस तैंतालीस में, तेईस तेईस इक्कीस दिन तेईस मार्च को, राइट, तेईस मार्च उन्नीस सौ तैंतालीस को मनाया जाता है, राइट। और उसके बाद आता है आपको श्री राजगोपाली फार्मूला, उसके बाद आता है बेबेल योजना, तब आता है शिमला योजना, राइट। अब इस आधार पे हम लोग देखें तो आंसर क्या होगा हमारा?
इस आधार पर देखें आंसर क्या हो जाता है, डी नंबर हो जाएगा सब, ये हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी मिलान करने वाला है। जब सत्ता हस्तांतरित करना था तो उस समय ये, ये तीन का बनाया गया था, जिसको कैबिनेट मिशन भी बोलते हैं। कैबिनेट मिशन में कौन कौन सदस्य के थे? जो लॉर्ड पैथिक लॉरेंस था वो कौन था? तो वो क्या था भाई, भारत सचिव था। एक नंबर ये सही है। ए बी अलेक्जेंडर जो था क्या था वो, तो ये नौसेना अधिकारी था। और स्टोफर क्रिप्स कौन था? ये व्यापार बोर्ड के अध्यक्ष था। तो ए का एक, बी का तीन और सी का चार। ए का एक, बी का तीन और सी का चार। इस आधार पे देखें तो हमारा आंसर क्या हो गया, सी हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के संबंध में स्टेटमेंट दिया है, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट असत्य है? प्रैक्टिस करने का तो यही मजा है, कौन कि सबसे हम लोग का ध्यान चला जाता है किस पर, असत्य पर, नहीं पे, गलत पे। ऐसा क्वेश्चन हो सबसे पहले उसको गोल घेरा लगा दे ताकि हम अनुमान लगा ले। यह अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर में देसी भाषा के समाचार पत्रों पर सरकारी नियंत्रण स्थापित को करने हेतु लाया गया था। यह स्टेटमेंट क्या है, सही है। और इसको लाया कौन था ये भी आप लोग बताएंगे। जिला दंडनायकों को देसी अखबारों के संबंध में अंतिम निर्णय लेने का अधिकार दिया गया था, यह भी स्टेटमेंट सही है। अमृत बाजार पत्रिका जो थी कार्रवाई करने से बचने के लिए रातों रात इसने अपनी भाषा चेंज करके इंग्लिश में कर ली, राइट। अब देते हैं नेक्स्ट देखते हैं। इसे उन्नीस सौ तिरासी में लॉर्ड रिपन द्वारा निरस्त किया गया था। लॉर्ड रिपन के द्वारा तो निरस्त किया गया था, लेकिन जो ये उन्नीस सौ तिरासी ना होकर के उन्नीस सौ आठ सॉरी अठारह सौ बिरासी हो जाएगा, राइट। इस आधार पर देखें तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर जो होगा ये असत्य हो जा रहा है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अब यहाँ से हमारा साइंस हो जा हो जा रहा है। तीस क्वेश्चन है, हमें किसी भी सेट में तीस, बत्तीस, इकतीस, पैंतीस तक जाता है हिस्ट्री का। उसके बाद उसके बाद जो भी सेक्टर आए लेकिन तीस इतना रहता है। तो सबसे महत्वपूर्ण सेक्टर क्या हो जाता है, हिस्ट्री। उसके बाद क्या हो जाता है, साइंस टेक, उसके बाद करंट तथा Bihar Special. ये तीन को अगर मजबूत हो जाता है तो हम लोग निकाल लेकर के चले जाएंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सरल आकार की लक्षणों पर आधारित पादपों और प्राणियों के वर्गीकरण को सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था, राइट। ये कह रहा है सरल आकार की यानी सिंपल से आधार पर किसने इसमें बंटवारा किया था, किसमें, पादपों और प्राणियों में, प्लांट एंड एलिमेंट में, राइट। तो सबसे पहले जो बांटे थे सरल अवस्था के आधार पर तो वो अरस्तु थे, सबसे पहले अरस्तु ही थे, राइट। अब आता है कि ये चारों ऑप्शन में ये लोग कौन थे, जो लीनियस थे। लीनियस को आप लोग जानिए कि इसने सबसे पहले इन्होंने कुछ आधार जो बेसिक आधार है उसके आधार पर इन्होंने प्लांट और एनिमल के दो भागों में कैटेगरी में बांटा था। अब आते हैं हिकेटर। हिकेटर जो था इसने ही किंगडम में बांटा। फा-, फाइव किंगडम हम लोग पढ़ते हैं, Monera, Protista, Mammalia, plant, right. ये आ जाता है, कौन किया था इस आधार पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, बत्तीस नंबर का होता है, ये प्रीवियस ईयर का पूछा हुआ क्वेश्चन है, सिक्सटी फाइव में पूछा हुआ है, सिक्सटी सेवन में पूछा हुआ है। अदरक तना है, जड़ है, जड़ नहीं है, क्योंकि इसका कारण है इसमें नोड और इंटरनोड होते हैं, राइट। नोड और इंटरनोड को समझने के लिए मान लीजिए ये गन्ना हो गया, तो यहाँ उसका ज्वाइंट हो गया, गन्ना भी इसका ये उदाहरण है। एक अदरक हो जाता है, ये मान लीजिए अदरक है, यहाँ से जुड़ गया, तो यहीं पे ये, ये क्या हो गया आपको, नोड हो गया, ये इंटरनोड हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिलान करने वाला है, vitamin A, vitamin B, vitamin D, vitamin D और लौह की इसमें से क्या हो सकता है, राइट। तो इसमें क्या कह रहा है, सबसे पहले देखेंगे कि इसमें कितने युग में जो है सही है। विटामिन ए से क्या होता है, कमी से तीक्ष्ण दृष्टिहीनता होता है, रतौंधी, ये तो बात सही है। विटामिन जो डी होता है इसे रिकेटस होता है, ये भी बात सही है। विटामिन जो लौह जो होता है इसे अल्परक्तता होता है, अरक्ता होता, अल्परक्ता हो जाएगा। इस आधार पे देखें तो हमारा कौन सा स्टेटमेंट है, डी नंबर ये भी हो जाएगा, बी नंबर में बेरी बेरी। इस आधार पे देखें तो हमारा ऑप्शन कितना कौन सा हो जाता है, डी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मिलान करने वाला ये भी है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल क्या हो जाता है भाई साहब, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जब रहेगा कहीं भी पड़ेगा तो वो बैक्टीरिया वैक्टीरिया को मारेगा, तो ये क्या हो जाएगा, जीवाणुओं को मारने के लिए, राइट। नेक्स्ट क्या होगा, श्लेष्मा, म्यूकस। जो म्यूकस आंत होता है, पेट होता है, पेट के आंतरिक, जैसे कोई मटन वटन को कटते हुए आप लोगों ने देखा होगा उसके जो आंतरिक भाग को, तो तौलिया के रूप में रेशा टाइप का होगा, छोटा छोटा रेशा, वही रेशा के जो परत होते हैं उसको आंत को बचाने के लिए, तो उसको बोलते हैं श्लेष्मा, म्यूकस। वहीं से वो लोग आंतीय रस निकालते हैं और एच सी एल भी निकालते हैं। तो जो म्यूकस क्या होता है, ये आमाशय के आंतरिक स्तर को सुरक्षा प्रदान करता है, जब एच सी एल ज्यादा हो जाए उसे जलन ना करे, तो ये हो जाएगा श्लेष्मा, राइट। जठर रस, जठर रस क्या करते हैं, ये जठर रस जो होता है प्रोटीन को तोड़ने के लिए काम करता है, तो जठर रस क्या हो जाएगा, प्रोटीन को तोड़ने के लिए। जो पित्त रस क्या होता है, पित्त रस बाइल जो पित्ताशय में जमा होता है, अग्नाशय से निकलता है, ये भी ध्यान रखेंगे, जो शब्द हम कुछ बोल रहे हैं उसमें ध्यान रखेंगे ताकि वो अगले जो क्वेश्चन है उसमें वो हेल्पफुल हो। जो पित्त रस होता है वो वासा को तोड़ने के लिए काम में आता है, वासा पाचन में आता है। इस आधार पर देखें तो हमारा आंसर क्या होगा, ए का क्या हो जाएगा दो, ए का दो, दो जगह है इसलिए ये काट दीजिए, काट दीजिए। अब दो पर देखना है, अब देखना है बी का क्या हो जा रहा है, बी का म्यूकस जो कर रहा है ये इसकी रक्षा करने के लिए हो जाता है, तो बी का चार, बी का चार, हाँ, यहीं पे मिल गया हमारा आंसर। इस आधार पे हमारा आंसर क्या हो गया, बी नंबर हो गया, राइट।
आंसर क्या हो गया? बी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये रोग से संबंधित है और वो कौन सी किससे होता है, राइट। तो मलेरिया, मलेरिया हम लोग पढ़े हुए हैं, मलेरिया किससे होता है? तो प्रोटोजोआ से होता है, ये सही है। हेपेटाइटिस ए वायरस से होता है, ये भी बात सही है। टाइफाइड जीवाणु से होता है, ये भी बात सही है। खसरा, खसरा जो होता है किससे होता है? ये वायरस से होता है, राइट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। इन विट्रो निषेचन आईवीएफ के संदर्भ में असत्य कथन, सबसे पहले घेर देंगे, जहां भी असत्य गलत या नहीं पूछेगा उसे घेर देंगे, राइट। अब जो ये बहुत ज्यादा प्रचलन में है आजकल, प्रचलन में होने के कारण कभी भी पूछ सकता है, तो इसमें देखते हैं इसके द्वारा शरीर के बाहर कृत्रिम निषेचन कराया जाता है, ये बात सही है। बाहर ही निषेचन करा करके तब ना गर्भाशय में डाला जाता है, राइट। तो ये स्टेटमेंट सही है, राइट। इस प्रक्रिया में ताजा अंडाणु एवं शुक्राणु का प्रयोग किया जाता है, ये भी बात है। अगर ताजा नहीं रहेंगे तो देर कर जाएंगे, तो उससे फिर फायदा क्या हुआ। निषेचन के बाद युग्मज को एक माह के बाद माता के गर्भाशय में स्थापित किया जाता है। आप लोग बताएंगे क्या स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट देखते हैं, इसका प्रयोग तब होता है जब स्त्री की अंडवाहिनी अवरुद्ध हो जाता है। होता क्या है कि जब जो स्पर्म है अंडाणु के पास पहुंच नहीं पाता है, क्यों? उस मार्ग में जो कोई बाधा संकुचित आ जाता है, मसल्स वहां संकुचित हो जाता है, बाधा हो जाता है, वह नहीं पहुंचा पाता है, इसलिए वहां से महिलाओं से अंडाणु और पुरुष से शुक्राणु लेकर के बाहर ग्लास में उसको फर्टिलाइज कर करके और एक सप्ताह के बाद उसको गर्भाशय में डाल दिया जाता है। जैसे एक सप्ताह होगा तो यहाँ तो एक माह कर रहा है, इस आधार पर देखें ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। अब हमें पूछ क्या रहा है, असत्य पूछ रहा है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें कह रहा है समसूत्री विभाजन में चार नई कोशिकाएं विभाजित होती है, क्या आप लोग बताने की हमें कोशिश करेंगे, क्या ये बात सही है? और सूत्री विभाजन में दो समरूप संतति कोशिकाएं बनती है, क्या यह स्टेटमेंट सही है? इसमें पूछ रहा है असत्य क्वेश्चन पूछ रहा है, क्या ये क्वेश्चन सही है? आप लोग हमें बताएंगे। असत्य क्वेश्चन पूछ रहा है तो समसूत्री में चार नहीं होता है और सूत्री में दो नहीं होता है, राइट। अब देखते हैं तो इस आधार पर देखें असत्य पूछ रहा है तो सी हो जाएगा। अब देखिए कोई भी जो कोशिका होता है, जो मदर कोशिका होती है वो विभाजित होती है, मदर कोशिकाएं दो भी दो में विभाजित होती है, विभाजित होती है, मूल रूप में दो में विभाजित होती है, तो वो क्या हो गई अर्धसूत्री। तो ये अर्धसूत्री के लिए हो जाएगा दो विभाजन। जब ये अर्धसूत्री कोशिकाएं हैं मूल रूप में मदर में तो दो को बट गई, अब वो दो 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 में बटेगी तो चा-, चार हो जाएगी। तो इस आधार पर ये उल्टा हो जाने के कारण ये दोनों स्टेटमेंट गलत हो जा रहा है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
मनुष्य के शरीर में पाए जाने वाले कौन से तत्व हैं उनको आरोही, आरोही मतलब क्या होता है, बढ़ते क्रम में, राइट, और अवरोही मीन्स घटने। ये क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है। ऐसा तो क्वेश्चन मनुष्य के शरीर में पूछ दिया, अब ऐसा ही क्वेश्चन पूछ देगा कि वायुमंडल में वो तत्व बताए कौन कौन से है, आरोही क्रम में चाहे अवरोही क्रम में, सेम तत्व को पूछ देगा कि आप लोग अर्थ में बताएं कि वो तत्व कौन कितना है, राइट। अब इसमें हम लोग निकालने की कोशिश देखते हैं, तो बढ़ते क्रम में देखना है। सबसे पहले जो याद रहता है वही कोशिश करते हैं। तो याद है हमें कि सबसे ज्यादा जो पाया जाता है क्या पाया जाता है, ऑक्सीजन पाया जाता है। ऑक्सीजन के बाद बाद क्या पाया जाएगा, पूरा जो शरीर बना हुआ है क्या चीज से बना हुआ है भाई साहब, तो ये कार्बन से बना हुआ है। इसको जलाइएगा तो राख ही नहीं निकलेगा, तो राख क्या है, कार्बन ही है। और कार्बन उसके बाद फिर जैसे प्रोटीन चाहिए सबसे ज्यादा तो नाइट्रोजन हो जाएगा। फिर हमारे शरीर को स्वस्थ और खड़ा रखने के लिए स्केलेटन की जरूरत है। स्केलेटन किस चीज से बनता है, तो कैल्शियम से बनता है, तो कैल्शियम हो जाएगा। फिर हमको शरीर को वाटर सबसे ज्यादा पैंसठ परसेंट, तो हाइड्रोजन भी चाहिए, चाहिए ऑक्सीजन मिला करके जल बनाए। तो इस आधार पे देखें तो सबसे ज्यादा क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जहां पर सबसे पहले हो तो यहाँ देखिए, यहाँ यहाँ है, राइट। तो ये दोनों में देखें कौन होगा, ऑक्सीजन के बाद कार्बन, कार्बन के बाद नाइट्रोजन, यहाँ ऑक्सीजन कार्बन कैल्शियम नहीं, यहाँ नहीं होगा, ये नाइट्रोजन पहले होगा, नाइट्रोजन और कैल्शियम हाइड्रोजन। इस आधार पर देखें तो हमारा आंसर डी हो गया। ऑक्सीजन पैंसठ परसेंट हो जाएगा, अठारह परसेंट के पास ये हो जाएगा, तीन दशमलव पाँच के आसपास ये हो जाएगा, ये पॉइंट में हो जाएगा, ये भी पॉइंट में हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कहता है कि हार्मोन कौन सा विटामिन को हार्मोन बोला जाता है, तो सब लोग जानते हैं कि विटामिन डी को हार्मोन कहा जाता है, right. Vitamin A, vitamin C और विटामिन बी का आप लोग बताएंगे इसका वैज्ञानिक नाम क्या है, राइट। निम्नलिखित में से कौन सा जो अंतःस्रावी ग्रंथि है, ग्रंथियां कितने प्रकार की होती है, तो दो प्रकार की, बाह्य स्रावी एक अंतःस्रावी ग्रंथि होती है। बाह्य स्रावी का मतलब जो बाह्य के रूप में देखते हैं, जैसे आंख से आंसू निकलता है, बाह्य स्रावी, पसीना जो स्वेद ग्रंथि से निकलती है पसीना, वो बाह्य स्रावी ग्रंथि हो गया। एक और ग्रंथि है, आप लोग बताने की कोशिश करेंगे तो दोनों में आती है, आंतरिक ग्रंथि और बाह्य ग्रंथि में, राइट। तो इस आधार पर हम देखें तो पीयूष ग्रंथि, जो मास्टर ऑफ जो ग्रंथि जिसको बोलते हैं, पीयूष ग्रंथि को बोलते हैं, ये अंतःस्रावी है। थायराइड ये अंतःस्रावी है, एड्रिनलिन अंतःस्रावी है। जो लार है, आंसू, लार और पसीना जो निकलता है, ये सब बाह्य स्रावी है। तो इस आधार पर तीन देखे, तीन जहां जहां देखे वहां काट दे, तीन यहाँ है कट गया, सही कौन है, एक सही है, दो सही है, चार सही है, आंसर नंबर डी हमारा सही हो गया, राइट। आप लोग समझ गए होंगे। ये याद रखें, जो अग्नाशय है, ध्यान रखेंगे, अग्नाशय जो है वो दोनों है, बाह्य स्रावी है और अग्ना आंतरिक स्रावी भी है। क्वेश्चन पूछता है, ये बार बार क्वेश्चन पूछता है, राइट। एकमात्र ऐसा ग्रंथि है अग्नाशय जो दोनों दोनों ग्रंथि है, अग्न, बाह्य स्रावी और आंतरिक स्रावी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन में मिलान करने वाला है बल आघूर्ण। बल, बल का क्या न्यूटन मीटर होता है और उसी संबंधी है बल आघूर्ण। बल आघूर्ण क्या होता है, जैसे हाथ ऐसे किए तो ये यहाँ से जो हो रहा है यही बल आघूर्ण है, ये यहाँ पर जो लगा है। दरवाजा इसे खोलते हैं तो दरवाजा में जो कब्जा लगा है वही बल आघूर्ण है। कब्जा पर जैसे घूमता है वो तो बल आघूर्ण है, तो बल आघूर्ण का क्या हो जाएगा, न्यूटन मीटर हो जाएगा, राइट। अब आते हैं यंग गुणांक। यंग गुणांक क्या होगा, पृष्ठीय तनाव। पृष्ठीय तनाव जहां भी होगा तो वहां रखेंगे क्या, न्यूटन प्रति मीटर, सॉरी ये क्या हो जाएगा, सी का हो जाएगा तीन, राइट। अब आते हैं धारा घनत्व। धारा घनत्व जहां भी होगा धारा का मात्रा क्या, एम्पियर, एम्पियर मीटर स्क्वायर हो जाएगा। इस आधार पर देखें तो एक बच गया क्या, यंग गुणांक। यंग गुणांक हमारा क्या हो जाएगा, न्यूटन प्रति मीटर हो जाएगा, राइट। अब आज इस पे मिला लेते हैं हम बल आघूर्ण का एक का दो, एक का दो, एक ही, सॉरी एक ही से हमारा आंसर निकल गया, आंसर नंबर सी हो गया। लोहे के कील पारे पर क्यों तैरती है जबकि वह पानी में डूब जाती है? लोहे के जो कील है पारे में तैरने लगेगी, सेम कील पानी में डालेंगे तो वो डूब जाएगी, कारण क्या है बताएंगे आप लोग, देखते हैं। लोहे के कील तथा पारे के बीच लगने वाला पृष्ठ तनाव के कारण होता है, ये बात सही नहीं है। लोहे का अपेक्षित घनत्व पानी से अधिक हो, अधिक तथा पारे से कम होता है, ये ऑप्शन सही लग रहा है। लोहे का भार पानी से अधिक तथा पारे से कम होता है, राइट। ये एक स्टेटमेंट जो आर्किमिडीज के सिद्धांत पे कह रहा है जो कि ये सही नहीं होगा, राइट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। जो लोहे का अपेक्षित घनत्व है पानी से तो अधिक होता है, अधिक होने के कारण वो पानी में डूब जाता है, लेकिन वहीं पारा से कम होता है तो पारे पर वो तैरने लगेगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी मिलान करने वाला है। <clears throat> जो प्रकाशीय ऊर्जा है वो किसको किस में बदलता है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। ये पीछे हम लोग जो अभी क्वेश्चन कराए वो भी पूछा हुआ है, उसमें से एक क्वेश्चन, ये इसमें से भी स्टेटमेंट में एक सिंगल क्वेश्चन देके पूछा हुआ है, राइट। जो प्रकाशीय ऊर्जा है वो वैद्युत ऊर्जा में बदल देता है। अब इसको कैसे बोलेंगे, जो सोलर प्लांट लगा हुआ है वो प्रकाश ऊर्जा को ही ना वैद्युत ऊर्जा में बदलता है, तो ये क्या हो जाएगा, इस आधार पर देखें तो सौर सेल हो जाएगा, राइट। अब कहते हैं वैद्युत ध्वनि, वैद्युत से जो ध्वनि में बदल देता है, वैद्युत से जो ध्वनि में कौन बदल देता है भाई साहब, जैसे मान लीजिए कि लाउड स्पीकर, लाउड स्पीकर को जब करंट देते हैं तब ना वो साउंड बाहर फेंकता है, हम लोग गाना जिससे सुनते हैं, तो क्या हो गया वैद्युत से। और वहीं पूछ लेगा कि ध्वनि से वैद्युत में कौन हो जाएगा, तो वो मोबाइल का जो फोन होता है, यहाँ हम लोग बोलते हैं हेलो, तो यहाँ माइक्रोफोन होता है, ये माइक्रोफोन किस में करता है, ध्वनि को वैद्युत में चेंज कर देता है। इस आधार पर देखें तो वैद्युत से ध्वनि में कौन हो जाएगा आपको, तो लाउड स्पीकर हो जाएगा, बी का तीन हो जाएगा। अब द्रव्यमान से ऊर्जा, आप लोग थोरियम का और थोरियम का और इसमें जो नाभिकीय रिएक्टर में प्रयोग होता है, इसका क्या चीज का प्रयोग होता है आप लोग बताएंगे, जिसका मारामारी अभी चल रहा है वर्ल्ड में ईरान को ईरान को घेरने के लिए, तो जो होता है द्रव्यमान से ऊष्मा निकालने के लिए वो नाभिकीय रिएक्टर में किसका प्रयोग किया जाता है, थोरियम एक होता है, एक लोग आप लोग बताएंगे यूरेनियम होता है। रासायनिक ऊर्जा एवं प्रकाश ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा से ऊष्मा एवं प्रकाश में तो किस किस में हो जाएगा, ईंधन। जब ईंधन को जलाएंगे तो क्या हो जाएगा, रासायनिक से ईंधन के दहन होगा, राइट। अब इस आधार पर देखें तो ए का क्या हो, ए का क्या मिला है, चार, ए का चार जहां भी देखेंगे एक ही से मिल जा रहा है, इस आधार पर हमारा बी नंबर आंसर हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो समानांतर प्रतिरोध वाले सर्किट का खुला प्रतिरोध दिया हुआ है एक दशमलव चार जीरो तीन ओम किलो ओम। यदि एक प्रतिरोध का मान तीन ओम किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोध का निकाल लेंगे। यहाँ का क्या कह रहा है, समानांतर कह रहा है। तो अगर पूछे श्रेणी क्रम में पूछे, दो लिख दे रहा हूं, श्रेणी क्रम में पूछता है तो इसमें क्या हो जाता है, आर वन बराबर आर बराबर सॉरी आर बराबर R one plus R two plus R three, right. और वहीं पूछे समानांतर क्रम में, समानांतर क्रम में क्या हो जाता है, वन बटा आर बराबर one by R one plus one by R two plus one by R three, मतलब जितना रेजिस्टेंस होगा उतना जोड़ते जाएंगे, राइट। इसी आधार पर बैठा लेंगे। अब इसमें कह रहा है कि जो समानांतर है उसमें ये वन बाई are जो है इतना है, और जो एक जो प्रतिरोध है एक यहाँ बैठा लेंगे, इसमें कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा निकल जाएगा। इस आधार पे देखेंगे तो हमारा आंसर बी नंबर हो जाएगा, दो दशमलव छः तीन हो जाएगा। आप लोग इसको हल करके निकाल लेंगे, अगर हल करेंगे तो लंबा समय वीडियो में चल जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टेटमेंट बेसिस है, इसमें कह रहा है दीर्घ दृष्टि, याद रखेंगे दीर्घ दृष्टि निकट दृष्टि, ये शब्द छोटा है दीर्घ, दीर्घ दृष्टि दोष में पास में रखी वस्तु दूर वस्तु आने वाली प्रकाश जो होते हैं किरणें दृष्टि पटल रेटिना के पीछे बनती है, जो नजदीक बस्ती है इसमें उल्टा हो जाता है। दीर्घ दृष्टि में जो होता है क्या है कि नजदीक वस्तु देखती है, दूर की वस्तु नहीं देखती है। तो नजदीक का जो दूर का वस्तु जो होगा उसका जो रेटिना के पीछे बन जाएगा, देखेगा ही नहीं। इस दोष के उपाय के लिए क्षमता के अभिसारी लेंस, उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, राइट। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, इस आधार पर हमारा स्टेटमेंट ए नंबर सही हो जाएगा। अब देखिए इसको याद कैसे रखेंगे, निकट दृष्टि यहाँ लिख रहे हैं दीर्घ, एक रख लिख रहे हैं निकट।
निकट, राइट। तो इसमें तीन शब्द है, जब जो बड़ा होगा और जो छोटा होगा इसमें छोटा वाला बैठाएंगे, इसमें हो जाएगा उत्तल और इसमें ये बड़ा है तो अवतल, राइट। अब इसमें दीर्घ में दीर्घ दृष्टि के लिए पूछे तो उत्तल लेंस से उसका निवारण कर लेंगे और सॉरी निकट में पूछे तो अवतल लेंस से उसका निवारण कर लेंगे। इस आधार पे हमारा आंसर ए नंबर हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दिए गए पदार्थ की किसी, किसी एक लंबाई तथा ए, ए मोटाई के तार का प्रतिरोध, प्रतिरोध चार ओम है, इसी पदार्थ के किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसका लंबाई एक बटा दो होगा, मोटाई दो एम्पियर है, राइट। तो इसका फॉर्मूला होता है, दो तरीका से निकालेंगे, एक निकालेंगे V बराबर I R, आगे निकालेंगे तो आर बराबर हो जाएगा रो लेंथ बाई रेजिस्टेंस हो जाएगा, राइट। इस पे निकाल लेंगे एक, सॉरी वोल्ट हो जाएगा, इस पे निकाल लेंगे, इस आधार पर निकालेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक ओम हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें मापन है या यंत्र है। ओडोमीटर जो होता है वाहन की तय करने की दूरी होती है, क्रायोमीटर होता है, क्या ये सही है आप लोग बताएंगे। जो वेंचुरी मीटर जो होता है द्रव्य के प्रवाह की मापता है, फोनोमीटर ध्वनि के तीव्रता मापता है, राइट। ये क्रायो, क्रायो से याद आया आ रहा होगा क्रायोजेनिक, जो फ्लाई फाइटर जेट में या पी जी एस एल वी में प्रयोग किया जाता है, यानी वो बहुत कम तापमान ठंडा के लिए, तो सबसे न्यूनतम तापमान होगा क्रायोमीटर होगा उसको मापने के लिए, ये रॉकेट इंजन की क्षमता के लिए नहीं। इस आधार पर यह स्टेटमेंट गलत है, यहाँ गलत पूछ ही रहा है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं आप लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं इस सीरीज का, इसमें भी मिलान करने वाला है। आज सेशन लंबा हो सकता है चूंकि ज़्यादा मिलान करने वाला है, लेकिन कंसेप्ट हम लोग का क्लियर होगा, राइट। देखिए अब इसमें कह रहा है प्रभंजन, प्रगलन, हाइड्रोजनीकरण और वल्कनीकरण, राइट। प्रभंजन जो होता है, प्रभंजन एक ऐसा विधि है, इसी से पेट्रोलियम, किरोसिन तेल, डीजल, मोम और जो कॉस्मेटिक पदार्थ में निकाले जाते हैं, मात्र एक ही पदार्थ होता है जो जमीन के अंदर से तरल के रूप में निकालते हैं और उसको विभिन्न टेम्परेचर पर, विभिन्न टेम्परेचर पर उसको टेम्परेचर जब गर्म करते हैं तो उसके भाप से जो ठंडा होता है तो सबसे ऊपर में कौन बनेगा, उसके बाद कौन होगा, उसके जो उसका कण जो होता है टूट जाता है, उसको जो मॉलिक्यूल होते हैं वो टूट जाते हैं टेम्परेचर के आधार पे, तो उस आधार पर ये होता है। तो जो भंजन होगा, भंजन से क्या निकलेगा, पेट्रोलियम निकलेगा, राइट।
अब आते हैं प्रगलन। प्रगलन का मतलब ही गलन, किसी चीज को गला देना। तो गलाने से क्या, लोहा गला सकते हैं, तांबा गला सकते हैं, जिंक गला सकते हैं, एल्युमिनियम गला सकते हैं। तो प्रगलन से क्या हो जाएगा, ताम्र, ताम्र को गलाएंगे, ठीक है। हाइड्रोजनीकरण पूछ रहा है, तो खाद्य पदार्थ में वासा हो चाहे घी बनाने हो, उसमें हाइड्रोजनीकरण का विधि का प्रयोग होता है, तो हाइड्रोजनीकरण हो जाएगा खाद्य वासा से। अब आते हैं वल्कनीकरण। वल्कनीकरण मतलब कि उसको गर्म करते, गर्म कर करके कुछ और अदर मटेरियल उसमें मिला देने से वो मटेरियल जब बनेगा तो वो अत्यधिक ठोस हो जाएगा, कठोर हो जाएगा और मजबूत हो जाएगा। तो वल्कनीकरण में सेम प्रोसेस टायर में किया जाता है, रबड़ वबड़ में। तो वल्कनीकरण वाला हो जाएगा क्या, एक नंबर रबड़। इस आधार पर हम लोग आंसर मिलाए तो ए का दो दो हो जाता है, बी का सॉरी ए का दो हो जाता है, बी का तीन हो जाता है, ए का दो बी का तीन, एक ही में मिल जा रहा है, राइट। इस आधार पे हमारा आंसर क्या हो गया, बी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिनोलोप्थिलीन जो है अम्ल के साथ अभिक्रिया करके वह क्या बनाता है, फिनोल्फथलीन लाल रंग में बदल जाता है क्या, नहीं जी, ये लाल रंग में नहीं बदलता है। पीला रंग में बदलता है क्या, ये नहीं, ये अब अम्ल से तो अभिक्रिया करता ही नहीं है, अम्ल है, अम्ल से वो अभिक्रिया करेगा ही नहीं, है ही नहीं वो, राइट। तो इस आधार पे ये कोई परिवर्तन नहीं करता है। अगर यही क्षार से कराइएगा ना परिवर्तन, तो ये क्षार से परिवर्तन करके अपना रंग चेंज कर देता है, गुलाबी हो जाता है। इस आधार पे हमारा क्या आंसर हो गया, तो आधा हमारा जो सी नंबर आंसर है वो करेक्ट हो गया, राइट। अब देखते हैं नेक्स्ट पचास नंबर देखते हैं। अधातुओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, राइट। हम जानते हैं आप लोग विचार कर देंगे, मजा लेंगे इस क्वेश्चन का। सभी अधातुएं ऊष्मा तथा विद्युत की कुचालक होती है, राइट। क्या ये बात सही है? तो जब ये बात सही है तो फिर आप लोग बताएंगे ग्रेफाइट, ग्रेफाइट क्या है, वो तो विद्युत का सुचालक होता है। इस आधार पर ये स्टेटमेंट क्या हो जाता है भाई साहब, गलत हो जाता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सभी जो अधातुएं हैं अनुनाद रहित होती है। अनुनाद रहित क्या, जब किसी मेटल पर, सॉरी किसी पदार्थ पर जब हम लोग हथौड़ा मारते हैं तो उसमें झन से आवाज आती है, वही कह रहा है अनुनाद रहित होती है। तो किसी भी अधातु पर हम मारिएगा ना तो वो अनुनाद उसमें से आएगा ही नहीं। इस आधार पर देखें तो ये स्टेटमेंट सही है, धातु मारेंगे तब ना झन से आएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, सभी जो आधात्मिक तत्व है आवर्त सारणी के पी ब्लॉक में होते हैं, एस पी डी एफ होते हैं, राइट। तो जो एस वाले तत्व होते हैं क्या होते हैं वो, और पी वाले क्या होते हैं, डी वाले क्या होते हैं, याद रखना है। ये एक तो सबसे सब कोई के याद होगा, जो डी ब्लॉक होगा हमेशा सब मेटल नहीं होगा, धातु नहीं होगा। पी ब्लॉक, पी ब्लॉक वाले जो होते हैं वो सब अधातु होते हैं, तो इस आधार पर तो ये तो सही होता है, लेकिन एक अपवाद रहता है, हाइड्रोजन को पता नहीं चलता है कहाँ रखे, एस में रखे कि पी में रखे, तो इस आधार पे एक अपवाद हो जाता है, इस आधार पे ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है, यहाँ सभी जो दे दिया है, राइट। तो हमारा कौन हो जाएगा, केवल दो नंबर जो ऑप्शन हो जाएगा ये सही हो जाएगा। जब ऐसा समझ में ना आए, ऐसा क्वेश्चन आए तो तुरंत एक पीरियोडिक टेबल निकाले, पीरियोडिक टेबल अपने टेबल पर रख ले, क्वेश्चन एक ना उससे केमिस्ट्री का बहुत सारे कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
समस्थानिक के बारे में यहाँ दिया हुआ है और सबसे पहले क्वेश्चन हम पढ़ते समय क्या टिक लगा लेते हैं, कौन सा स्टेटमेंट जो है वो गलत है, राइट। अब देखें, समस्थानिक विभिन्न रासायनिक तत्वों के परमाणु परमाणु होते हैं जिनके द्रव्यमान समान होते हैं, क्या ये सही है? समस्थानिक जो आइसोटोप जब भी पूछेगा तो उसका परमाणु संख्या जो होगा वो समान होगा, द्रव्यमान संख्या समान नहीं होता है, तो इस आधार पर यह स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, आवर्त सारणी में समस्थानिक का स्थान भिन्न है क्योंकि उनकी परमाणु संख्या भिन्न है। आवर्त सारणी में समस्थानिकों की, राइट, भिन्न है क्योंकि उनकी जो परमाणु संख्या है भिन्न है। भाई साहब यही एक स्टेटमेंट पर तो क्वेश्चन बन चुका है, क्या ये भिन्न है? नहीं, ये समान है, राइट। इस आधार पे देखें तो दोनों जो है वो गलत हैं। देखें तो क्या हो जाएगा, स्टेटमेंट गलत पूछ रहा है, ए और बी दोनों गलत हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी हो गया, राइट। अब इसमें नेक्स्ट में देखते हैं, नेक्स्ट में कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। ध्वनि की प्रबलता इसकी आवृत्ति पर निर्भर करती है। ध्वनि कितना प्रबल है, कितना दूर तक जाएगी, कितना हाई लेवल है, क्या वो आवृत्ति पर तय होता है? जी नहीं, उसके आयाम पर, वो कितने आयाम का वो हो रहा है, राइट। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, राइट। ध्वनि का तारत्व इसके आयाम पर निर्भर करता है, ये दोनों उल्टा है, राइट। जो ध्वनि का जो तारत्व है वो आवृत्ति पर करता है, राइट। किसका आवृत्ति कम है, किसका आवृत्ति ज्यादा है, उस पर तारत्व निर्भर करता है, राइट। जैसे मच्छर, मच्छर एक कान के पास भिनभिना देना दिमाग खराब हो जाता है, यानी उसका क्या है, तारत्व सबसे ज्यादा है। वैसा ही कोई भी महिला होती है उनका जो पिच होता है कम होता है, इसलिए उनके साउंड में देखिएगा पतलापन हो रहता है। वहीं सिर आकर के धाड़ दे, गरज दे, देखिए कितना भारी हो जाता है, पुरुषों का उसमें भारीपन होता है। तो यही क्वेश्चन है ये, राइट। तो इस आधार पर देखें तो ये भी स्टेटमेंट गलत है। अब इसमें पूछ रहा है कि कौन सा असत्य कथन है, तो ये दोनों कथन ही असत्य हैं, राइट। तो ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऊर्जा संरक्षण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, राइट। इसके अनुसार ऊर्जा का केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, राइट। यह स्टेटमेंट सही है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऊर्जा रूपांतरण के पश्चात कुल ऊर्जा जो है सदैव अचल रहती है। ऊर्जा को आप एक रूप से दूसरे रूप में बदल सकते हैं, उसको ना विनाश कर सकते हैं, ना उसको जन्मा सकते हैं, ना उसको मार सकते हैं, राइट। और जब वो चेंज होगा दूसरे फॉर्म में तो जितना था उतना ही उस फॉर्म में चेंज हो जाएगा। जैसे हमने खाना खाया है, एनर्जी हमें बनी हुई है, राइट। तो उस एनर्जी को हम जब बोल रहे हैं तो एनर्जी हमारा खत्म हो रहा है। तो हमारा दो तरीके से हो रहा है, एक मुंह से तो भाप निकल रहा है, हवा तो निकल, ठंडी के दिन में आप देखेंगे कि भाप निकलता है, तो एक फॉर्म हीट के रूप में हो गया, एक साउंड के रूप में हो गया, राइट। तो दो तरीका से हमारा एनर्जी का हरास हो रहा है, हरास नहीं कहेंगे, ट्रांसफॉर्म हो रहा है। किसमें? हमने प्रोटीन खाया है, प्रोटीन हमारा जो है, जो ठोस है किसमें बदल जा रहा है, आपको साउंड में और हीट में। तो वही कह रहा है दूसरा नंबर, ये भी सही है। अब कह रहा है ऊर्जा उत्पन्न की जा सकती है परंतु विनाश नहीं की जा सकती है, राइट। ध्यान रखिए, ना ऊर्जा को उत्पन्न किया जाता है और ना उसका विनाश होता है। इस आधार पर यह स्टेटमेंट गलत होता है। सिर्फ ऊर्जा का फॉर्म चेंज किया जाता है एक रूप से दूसरे रूप में। जैसे एक पेड़ है, तो पेड़ है तो वो हरा भरा है, उसमें पानी है, कार्बन है, बहुत सारा एटमॉस्फेयर का कुछ हवा भी उसके अंदर है, वो सारे फॉर्म में है। अब उसको काट दिए, जला दिए, तो काटने गए आप आरी से या किसी से अपने हाथ से कुल्हाड़ी से काटने गए तो एनर्जी लगाए, एक एनर्जी वो गिरा टूटा तो वहाँ एनर्जी हुआ, उसको जलाए तो जलने में जो प्रकाश दिया और ऊर्जा उत्पन्न किया और वो खुद राख बना, ये सारे को जब इकट्ठा करेंगे तो वो एनर्जी बराबर ही हो जाएगा। इस आधार पर ये गलत हो जाएगा। तो देखिए एक और दो वो क्वेश्चन सही है, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपचयन की अभिक्रिया के समय हाइड्रोजन का ह्रास होता है, क्या ये स्टेटमेंट सही है? राइट। ये क्वेश्चन उपचयन के समय जब हम लोग के पेट के अंदर उपचयन होता है तो उस समय हाइड्रोजन का ह्रास होता है, ऑक्सीजन की वृद्धि होती है, राइट। एक नंबर सही है। अपचयन अभिक्रिया के समय ऑक्सीजन की वृद्धि होती है, जी नहीं, यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी होगा और हाइड्रोजन का वृद्धि होगा, राइट, और यहाँ ऑक्सीजन का वृद्धि होगा। इस आधार पर देखें तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है, स्टेटमेंट एक सही है, राइट, ऑप्शन ए सही होगा। अब आते हैं एक्वारेजिया, जो सोनार लोग हैं इसी अम्लराज का प्रयोग करते हैं आभूषण को साफ करने के लिए, अगर ज्यादा हो जाएगा तो वो सोना को गला देगा, राइट। तो इसमें कह रहा है कि इस संदर्भ में असत्य क्वेश्चन पूछ रहा है। देखते हैं, यह सांद्र एच एन एवं एच सी एल का ताजा मिश्रण है, राइट, बात सही है, ये भी सही है। इसमें एच एन थ्री एवं एच सी एल का अनुपात एक अनुपात तीन होता है, यही हमारा जो है एक अनुपात तीन नहीं होता, ये गलत हो जाएगा, राइट। ये प्रबल क्षारक भी होता है, राइट, ठीक है। यह सोना को गलाने में भी संदर्भ समर्थ है, राइट, ये भी सही है, राइट। इस आधार पे देखें तो हमारा आंसर क्या हो गया, बी, बी नंबर हो गया, राइट। अब देख रहे हैं इक्वेटोरियल गिनी में मार्बर्ग वायरस के रोग, रोग के अपने पहले प्रकोप की पुष्टि की गई है। सबसे पहले इक्वेटोरियल गिनी, सबसे पहले आप लोग बताएं कि कहाँ पे है ये और इसका सीमा है किस महासागर से लग रहा है, राइट। तो देखें तो सबसे पहले जो है इक्वेटोरियल गिनी में मार्बर्ग जो वायरस है इसकी पुष्टि हुई है, ये स्टेटमेंट सही है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कि वर्तमान में अल्जाइमर रोग का कोई इलाज नहीं है, राइट, ये स्टेटमेंट सही है। अल्जाइमर का कोई नहीं, जिसे भूल जाने की बीमारी मस्तिष्क से संबंधित है अल्जाइमर, राइट। लेकिन ध्यान रखें कि हाल फिलहाल में करंट में एक न्यूज आया है कि अल्जीरिया जो देश है अल्जाइमर का एक टीका खोज लिया हुआ है, ये करंट का क्वेश्चन बन जाएगा, राइट। अब देखते हैं मार्बर्ग जो है वायरस जो है ये जो मिला हुआ है ये फिलो वायरस परिवार का एक है जिसे इबोला सहित बोलते हैं। इबोला याद रखेंगे, ब्राजील और ब्राजील में जो हुआ था उस समय 2020 के आसपास बहुत खतरनाक था। इबोला परिवार से संबंधित है, बात सही है। यह एक परिवार का एक हिस्सा है जिसे पहली बार उन्नीस सौ इकसठ में पहचाना गया। क्या यह स्टेटमेंट सही है? H three N two virus की पहचान सबसे पहले सूअरों में हुई थी, ये बात स्टेटमेंट सही है। तो ये देखिए ये स्टेटमेंट पूरा सही है, लेकिन जो ये उन्नीस सौ इकसठ है, उन्नीस सौ इकसठ ना होकर के उन्नीस सौ सड़सठ हो जाता है। कितना हो जाता है? नाइनटीन सिक्सटी सेवन हो जाता है, राइट। इस आधार पे एक तीन नंबर गलत हो जाता है, बाकी जो तीन कथन हो रहा है वो सही हो रहा है। तो इसमें क्या पूछा हुआ है, इसमें कह रहा है कथनों पर विचार करें, तो इसमें से तीन कथन है वो सही हो जा रहा है, इसमें केवल एक कथन गलत हो रहा है, राइट। तो केवल एक कथन गलत हो रहा है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, क्रिस्पर कैस नाइन, ये दो हज़ार इक्कीस का यूपीएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, राइट। क्रिस्पर कैस नाइन जो है उसके संबंध में है, यह जीन संपादन तकनीक है, बात सही है जी हाँ। क्रिस्पर कैस नाइन एक एंजाइम है, जी नहीं। कैस नाइन एक आरएनए डीएनए, ये उल्टा है, जो क्रिस्पर है वो आरएनए अणु है और जो कैस नाइन है ये एक प्रकार का एंजाइम है, डीएनए काटने का कार्य करते हैं, राइट। अगर किसी व्यक्ति में कोई विकार है तो उसको जीन को एडिटिंग करने के लिए समझिए एक प्रकार का कैंची, जो क्रिस्पर है वो जाकर के उस जीन को जाकर के एडिट कर लेता है, पहचान लेता है कि हाँ ये ये जीन को हटा देना है, राइट। और ये जो कैस नाइन है ये एक एंजाइम जाकर के वहां जाकर के एक्टिव हो जाता है और उसको काट करके निकाल दिया जाता है, दूसरे एंजाइम को जो सही है उसको ला करके एडिट कर दिया जाता है। इस आधार पर देखें तो हमारा कौन सा स्टेटमेंट एक और दो और तीन जो है ये गलत हो जा रहे हैं, एक और चार सही हो रहा है। तो इसमें देखें तो केवल दो, क्या पूछ रहा है इसमें संबंध में सही कथन पूछ रहा है, सत्य क्वेश्चन, तो इसमें केवल दो सही हो जाएंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थ्री पेरेंट बेबी, ये करंट का क्वेश्चन है। जो अभी थ्री पेरेंट बेबी का जन्म हुआ है कहाँ, तो ब्रिटेन में हुआ है, लंदन में थ्री पेरेंट का, ठीक। इसमें कह रहा है यह शिशु को माइटोकॉन्ड्रियल रोग से बचाने के लिए एक तकनीक है, बात सही है जी, सही है। माइटोकॉन्ड्रियल रोग में कोई भी बीमारी हो जाता है तो उसको ट्रांसफर करने के लिए थ्री पेरेंट बेबी का प्रयोग कर लिया जाता है, जो कि अभी ये प्रशिक्षण के दौरान में है। जो महिला अंडा कोशिका दान करती है वो जैविक माता कहलाती है, क्या सही है आप लोग बताएंगे? तो होता क्या है कि एक कोई फीमेल जो होगी अपना अंडा वह अपना अंडाणु को वो दान करेगी, और दूसरी एक महिला होगी जो किसी पुरुष का भी एक आ, आ, शुक्राणु जो हो जो दिया रहेगा उसको वो दान लेकर के उसको जाइगोट बाहर करा करके उसको डाल दिया जाएगा उसके अंदर। तो तीन को हो गया, एक जो दान दी एक के अंदर रखा जा रहा है, एक पुरुष अलग है, तीन हो गए तो थ्री पेरेंट हो गया, राइट। अब इसमें आता है कि जो महिला अंडाणु दिया होगी क्या वो जैविक मतलब कि वो भौतिक रूप से उसकी माँ हुई? तो जी नहीं, जो उसका पालन पोषण कर रही है, गर्भ धारण कर रही है, वह जैविक मदर हो, या जो शुक्राणु दे रहा है वह जैविक पुरुष होगा, राइट। इस आधार पे देखें तो दो नंबर गलत हो जाता है, एक नंबर सही हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो गया, ये सही हो गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आरएनए हस्तक्षेप प्रौद्योगिकी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, राइट। इसका उपयोग जीव के जीन की अभिव्यक्ति को कम या बंद करने के लिए उपयोग किया जाता है, यह लक्षित कोशिकाओं को क्षार संश्लेषण को रोकने के लिए किया जाता है। अब इसमें कह रहा है कि असत्य क्वेश्चन कौन सा है, आप लोग ढूंढिए, आप लोग देखिए, कोशिश कीजिए इसका आंसर देने के लिए। देखिए आरएनए हस्तक्षेप प्रौद्योगिकी के बोल, बोल रहा है, इसका उपयोग जीन के जीन की अभिव्यक्ति को कम या बंद करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, राइट। तो ये स्टेटमेंट सही है। अब असत्य पूछ रहा है, लक्षित कोशिकाओं को क्षार संश्लेषण के लिए, क्षार संश्लेषण के लिए नहीं जी, ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। इस आधार पर देखें तो असत्य पूछ रहा है, बी नंबर ऑप्शन जो है गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये भी प्रीवियस ईयर 2022 का क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये साइंस टेक में upsc में प्रीवियस ईयर 2022 में पूछा था। कह रहा है कि वेब थ्री, वेब 3.0 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, यह वेब 2.0 की तुलना में अधिक, इस क्वेश्चन को घेर लेंगे, केंद्रीकृत है क्या, राइट। कह रहा है वेब 3.0 जो है ब्लॉकचेन तकनीक का उपयोग करता है क्या, राइट। तो ये स्टेटमेंट दो, दो नंबर है, ये सही है। और वेब 2 पॉइंट की तुलना में अधिक केंद्रीयकृत नहीं, ये विकेंद्रीकृत करता है, डाटा को डाइवर्स करता है। बहुत सारे लोग इसका डाटा का उपयोग करें कि यही एक व्यक्ति एक डाटा को स्टोरेज नहीं करे, इस आधार पर यह स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, राइट। और समझ ले वेब क्या होता है, वेब 1 क्या था, वेब 2.0 क्या था, वेब 3.0 क्या है। वेब 1 जो आया था जिसमें हम लोग सिर्फ मैसेज करते थे, अभी जो पेजर अटैक हुआ है, पेजर, पेजर जो अटैक हुआ है, इजराइल ने अटैक किया हुआ है, वो समझिए वेब 1 का प्रयोग हुआ था, जिसमें सिर्फ हम वन वे होता है, हम लोग मैसेज भेज सकते हैं, मैसेज को रिप्लाई नहीं दे सकते हैं, वन वे हो गया। जब 2 आया तो उसमें हम लोग ने कॉल पर ना, कॉल पर बात करना शुरू कर दिया, राइट। उसमें होता क्या था कि कुछ केबी में हम लोग फोटो का भेज सकते थे। जब वेब 3.0 आ गया उसमें वीडियो कॉलिंग हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, एआई हो गया, और ये ब्लॉकचेन तकनीक पर काम करने लगा। आई बात समझ में, राइट। तो इस आधार पे देखिए तो हमारा सत्य क्वेश्चन पूछ रहा है, तो सत्य में क्या हो जाएगा, केवल बी नंबर सही है और ए नंबर गलत हो जाएगा, विकेंद्रीकृत करेगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब आ गया ज्योग्राफी, साइंस खत्म हो, ज्योग्राफी आ गया, मजा आएगा यहाँ से। कह रहा है क्वेश्चन में स्टेटमेंट में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कर्क रेखा भारत के सात राज्यों से गुजरती है जी, जिसमें कि छत्तीसगढ़ राज्य भी शामिल है। छत्तीसगढ़ राज्य तो शामिल है, सही बात है। क्या ये सात राज्यों से गुजरती है, आप लोग बताएंगे। कह रहा है मिनिकाय और मालदीव के मध्य नौ डिग्री चैनल तथा मिनिकाय और लक्षद्वीप के बीच आठ डिग्री चैनल है। क्या स्टेटमेंट सही है? भारत के दक्षिणतम बिंदु जो है छह डिग्री चार मिनट पाँच सेकेंड उत्तरी अक्षांश है। क्या स्टेटमेंट सही है? तो देखते हैं कर्क रेखा जो है भारत के, मान लीजिए कि हमारा प्यारा भारत हो गया, मान लीजिए यहाँ से ऊपर, राइट, यहाँ से हमारा कर्क रेखा गुजरता है इसे, <clears throat> राइट। सबसे पहले हो जाता है गुजरात एक नंबर, राजस्थान दो नंबर, मध्य प्रदेश तीन नंबर, छत्तीसगढ़ चार नंबर, झारखंड पाँच नंबर, पाँच छः नंबर आपको पश्चिम बंगाल, सात नंबर त्रिपुरा, आठ नंबर मिजोरम। तो ये तो क्या हो गया आठ। इस आधार पर देखें तो ये सात नहीं आठ हो जाएंगे यहाँ पे, राइट, यहाँ पे सात नहीं आठ हो जाएगा, राइट। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया, राइट। अब देखते हैं मिनिकाय मालदीव के नौ डिग्री, जी नहीं, ये आठ डिग्री पर करते हैं, यहाँ आठ हो जाना चाहिए, यहाँ नौ हो जाएगा, राइट, तभी भी ये गलत है, राइट। दक्षिणी बिंदु है जो यहाँ पर, ये जो बिंदु है ये भारत का स्थलीय बिंदु, ये कितना होता है आठ डिग्री चार मिनट, आठ डिग्री, आठ डिग्री छः मिनट पे, ठीक, यह स्थलीय सीमा हो जाता है। ये जो कह रहा है दक्षिणतम बिंदु जो निकोबार में है, ये भारत का जो सुदूर बिंदु है, सुदूर जिसको बोलते हैं इंदिरा पॉइंट बोलते हैं इसको, राइट। तो ये स्टेटमेंट सही है। इस आधार पे देखें तो हमारा तीन नंबर जो आंसर है स्टेटमेंट ये सही हो जाता है, राइट। तो तीन नंबर जो है क्या हो गया, सही हो गया। देखते हैं जोजिला दारा, जोजिला दारा किस पर्वत श्रेणी में है, राइट। इसका आंसर देखते हैं तो जोजिला किस में है, क्या पीर पंजाल महाभारत में, क्या लद्दाख में, क्या जास्कर में। सबसे पहले जब भारत की नक्शा जैसे बनाएंगे ये इस क्षेत्र से आएंगे तो सबसे पहले ये वाला काराकोरम हो जाएगा, ये लद्दाख हो जाएगा, उसके बाद जास्कर हो जाएगा, उसके बाद पीर पंजाल हो जाएगा, राइट। तो जो ये जोजिला दारा कर रहा है ये कहाँ हो जाएगा, जास्कर वाले क्षेत्र में हो जाएगा, जास्कर में, राइट। अब कह रहा है क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो कह रहा है गंगा के बाएं तट से मुख्य सहायक नदियों का पूरब से पश्चिम से पूर्व दिशा में बैठाना है। यानी आप जब गंगोत्री से निकलती है गंगा उत्तराखंड से और पश्चिम बंगाल में गिर जाती है, वहां से चलेंगे तो आपको बाएं से, बाएं तरीका से जो हिमालय से आ रही है उधर से कौन कौन नदियां आ रही है, राइट। तो उसमें देख लेते हैं।
उसमें आंसर ही बता दे रहे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सबसे पहले रामगंगा। इसी रामगंगा के नाम पर जो पहले काजीरंगा हुआ करता था उसका नाम अब रामगंगा अभयारण्य हो गया है, राइट। उसके बाद गोमती, उसके बाद गंडक, तब बागमती, राइट। इस आधार पर देखें तो बी नंबर ऑप्शन सही हो जाता है। अब देखते हैं मानसून पूर्व जो वर्षा वर्षा होती है उसका स्थानीय नाम क्या है? चाय वर्षा असम में, राइट, ये सही है, राइट। अब आते हैं चेरी ब्लॉसम, ये कर्नाटक में, ये भी सही है। नार्वेस्टर, ये जो है उड़ीसा में नार्वेस्टर बोलते हैं, ये भी स्टेटमेंट सही है। काल बैसाखी, काल बैसाखी कहाँ बोलते हैं भाई साहब? काल बैसाखी जो होता है ये पश्चिमी बंगाल में होता है, तो पंजाब नहीं होगा। इस आधार पर देखें तो चार नंबर स्टेटमेंट गलत है। तो इसको कह रहा है कितने युग में है जो सही है, तीन युग में जो है सही है, राइट। इस आधार पर देखें तो हमारा सी नंबर आंसर हो गया। देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित प्रकार प्रकार के गुण किस प्रकार के लौह अयस्क में पाए जाते हैं? ठीक है, चार ऑप्शन दिया हुआ, एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसे अवसादी शैलों से प्राप्त किया जाता है। सबसे पहले तो दिमाग में ये आता है कि अवसादी शैल में भाई खनिज कहाँ से होगा, लेकिन होता है, अवसादी होता है, बहुत कम मात्रा में होता है, राइट। अवसादी शैलों में प्राप्त की जाती है। यह पीले रंग का होता है, इसे जल योजित लोहे का ऑक्साइड भी कहते हैं। इसमें 35 से 50 प्रतिशत लोहे का अंश होता है, सबसे कम, जैसे हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, पायराइट। तब ये होता है, ये कौन सा होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सीडेराइट, राइट। सीडेराइट में ये तत्व जो है ये स्टेटमेंट का ये पाए जाते हैं, राइट, सीडेराइट। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से जनजाति समूह है जो प्रो ऑस्ट्रेलाइड है, राइट। तो भारत में बहुत सारे ऐसे जनजाति हैं, उसमें कैटेगरी बटा हुआ है, कौन मंगोलाइड है, करो कौन प्रो ऑस्ट्रेलाइड है, कौन द्रविड़ियन है, उस आधार पर यह क्वेश्चन बटा गया है। जो संथाल है ये आपको प्रो ऑस्ट्रेलाइड है, मरिया जो है ये भी प्रो ऑस्ट्रेलाइड है, भील जो है ये भी प्रो ऑस्ट्रेलाइड है, राइट। ये जो बदाग है ये दक्षिण दक्षिण द्रविड़ है, द्रविड़ है, राइट। तो इस आधार पे देखें तो एक तीन चार, एक तीन चार किसमें है भाई साहब? ये बी नंबर में, बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। जो ये करावटा है ये आपको ये मंगोलाइड है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मिलाने वाला है, आप लोग एक बार देखिए, इसे मिलाने की कोशिश कीजिए। ये एल्युमिनियम उत्पादन से संबंधित है।
बालको, बालको किससे है? ये रूस से है। नालको किससे है? ये फ्रांस से है। जो वेदांता है ये जर्मनी से है। इंडाल्को जो है वो कनाडा से है। इस आधार पर मिलाएं तो ए का एक, ए का एक सब में है, बी का तीन, बी का बी का बी का तीन, ये दो में भी तीन है, राइट। अब देखते हैं सी का दो, सी का दो, ये दोनों में है। भाई साहब ये तो बहुत माथा फोड़ल क्वेश्चन है, सब तक जब तक आप नहीं जानते हैं तब तक इसका पूरा आंसर दे ही नहीं पाएंगे, राइट। डी का चार, अब देखते हैं डी का चार, यानी कि जो सी नंबर आंसर है वो सही हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, जो किरीट या कोरोना ये सूर्य में होता है, किरीट या कोरोना ये सूर्य के वायुमंडल की तीसरी परत के रूप में जाना जाता है, यह स्टेटमेंट सही है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, यह केवल चंद्र ग्रहण के समय में, जी नहीं जी, चंद्र ग्रहण के समय में कैसे देखिएगा, ये जब होगा तब सूर्य ग्रहण के समय में होगा, तो इस इस आधार पर यह स्टेटमेंट गलत हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, यह क्षेत्र अत्यधिक पराबैंगनी एवं एक्स रे उत्सर्जन करता है, ये बात सही है। इस आधार पे देखें तो ये सत्य क्वेश्चन पूछ रहा है तो एक और तीन सही हो जा रहा है, तो इस आधार पे देखें तो बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर मिलान करने वाला है, जब ऐसा क्वेश्चन ज्योग्राफी में मिलान करने वाला है तो कोशिश करें कि एटलस अपने साथ पास रखे और उसको बढ़िया से देखे और उसमें मार्क करे, राइट, हेडलाइट से उसमें लाइट करे, राइट। अब देखते हैं, सबसे पहले जो याद जाता है उसको याद रखे। जो क्या डोवर जल संसद है, ये तो सब कोई पढ़ता है। डोवर जल जल संसद कहाँ है? इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर के बीच में जो जोड़ता है वो डोवर जल संधि है। सेम ऐसा ही डेविस जल संधि है, याद रखेंगे वो कहाँ हो जाएगा आपको, कनाडा के आसपास, ग्रीनलैंड के आसपास, राइट। लेब्राडोर जो जलधारा आती है वहां पे, राइट। नेक्स्ट अब जाते हैं, बास्पोरस जो जल संधि है ये कहाँ आ जाता है? तो बास्पोरस जो जल संधि है वो काला सागर और मरमा मरमरा सागर। अब याद रखेंगे काला सागर मरमरा सागर कहाँ है? काला सागर बहुत फेमस है भाई साहब, अभी रूस यूक्रेन युद्ध हो रहा है इस आधार पे ये ऐसा स्टेटमेंट आ सकता है। तो जो बास्पोरस जल संधि कहाँ है? ये काला सागर और मरमरा सागर में, राइट। अब आते हैं टॉरस। टॉरस जो जल संधि ये कहाँ आ जाती है आपको? जो <clears throat> टॉरस है आपको आ जाता है <coughs> सॉरी, ये जाता है आराफू सागर एवं पापुआ की खाड़ी में, राइट। और ओंटारियो कहाँ जाता है? ओरंटो एड्रियाटिक सी में। इस आधार पे देखें तो डी का देखें तो ए, डी का ए कहाँ है? एक, डी का एक यहाँ है। उसके बाद देखें एक का कौन है? चार, एक का चार कौन है इसमें भाई? ये दोनों में है तो ये नहीं होगा। अब देखते हैं बी, बी नंबर तीन, बी का तीन कौन है? ये। इस आधार पे देखें तो सी नंबर हमारा आंसर हो गया। जैसे जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछे तो आप लोग ध्यान रखें कि ये एटलस रखेंगे, उसके बाद ही इस क्वेश्चन को हल करेंगे। सॉरी, थोड़ा पानी पी ले।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों पर विचार करना है और इसमें देखना है कि गलत कौन सा है, राइट। अब देखते हैं सत्रहवीं जो समानांतर रेखा है क्या वियतनाम और चीन के बीच है, क्या एक से इकतालीस डिग्री पश्चिमी देशांतर है, अलास्का यूएसए कनाडा के पास है, राइट। मैकमोहन रेखा है जो सोवियत रूस और फिनलैंड के बीच है, क्या हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी और फिन पोलैंड के बीच में है। इसमें याद रखना है कि कौन सा जो है वो गलत हो जाएगा। सॉरी हमने मैकमोहन बोल दिया, यहाँ मैरन हिम्द है, ये बात सही है, ये भी स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट सही है, ये भी सही है। सत्रहवीं जो है वियतनाम को, वियतनाम देखिएगा लंबा एक देश है, तो उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम को जोड़ता है। इस आधार पर देखें तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है, इस, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब कह रहा है इसमें घास के मैदान दिया है, अवस्थी अवस्थिति उसका कहाँ कहाँ है वो दिया हुआ है। तो घास के मैदान दो तरीका हो जाते हैं, ये शीतोष्ण घास के मैदान और एक उपोष्ण घास के मैदान। उपोष्ण घास के मैदान में दो तीन ही है, बाकी सबसे ज्यादा शीतोष्ण है। उपोष्ण में कौन हो जाएगा आपको, एक हो जाएगा लैनोस हो जाएगा, लैनोस कंपोस हो जाएगा, और दूसरा के तीसरा क्या हो जाएगा आपको, ये सवाना वाला जो घास के मैदान है ये हो जाएंगे आपको इसमें <clears throat> तो उपोष्ण में हो जाएगा। शीतोष्ण में ये अधिकतर हो जाएंगे। पुष्टाज कहाँ होता है, तो ये हंगरी में होता है, ये बात सही है। कैंटरबरी, कैंटरबरी कहाँ होता है, ये घास के मैदान है और यहाँ जो डेयरी प्रोडक्ट्स है बहुत ज्यादा होता है। कैंटरबरी कहाँ हो जाता है, ये न्यूजीलैंड में होता है, न्यूजीलैंड में, राइट। तो इस आधार पे ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। डाउन्स कहाँ हो जाता है, ये ऑस्ट्रेलिया में हो जाता है, और कंपोस्ट कहाँ हो जाता है, ये ब्राजील में हो जाता है, राइट। और वहीं बोल पूछ देगा बिल्ड कहाँ हो जाएगा, तो वो साउथ अफ्रीका में हो जाएगा। इस आधार पे देखें तो इसमें गलत क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इस आधार पे देखें तो बी नंबर गलत हो जाएगा। नेक्स्ट देखें, इसमें कह रहा है रेगिस्तान कौन अफ्रीका में है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में कौन है, कालाहारी, ये बात सही है, नामीबिया ये भी बात सही है, सहारा ये भी बात सही है, सबसे बड़ा सहारा वर्ल्ड का। और आटाकामा जो है ये आपको चिली और अर्जेंटीना में मिलता है, सबसे शुष्क जो है ठंडा जो मरुस्थल ये है वहाँ। तो दो नंबर जहाँ होगा वहाँ काटिए, दो दो, अब हो जाएगा चार तीन एक, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो अंतरिम सरकार है 1946 में कौन किसको कौन सा प्रभार मिला था, ये क्वेश्चन कई बार प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ है, तो इसमें देख ले। जॉन मथाई, जॉन मथाई को का, कार्य खनन मिला था, जी नहीं, इनको कार्य खनन नहीं, को उद्योग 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 और व्यापार से संबंधित इनको मिला था, राइट। तो ये गलत हो जाएगा। <clears throat> उद्योग व्यापार से, राइट। लियाकत अली इनको वित्त से मिला था, ये बात सही है। आसफ अली इनको रेलवे और परिवहन मिला था, राइट। जोगेंद्र मंडल, जोगेंद्र मंडल जो थे एक विद्वान थे, क्या लॉ मिनिस्टर थे, ये विधि आयोग थे, विधि इनको मिला था, विधि मंत्रालय, राइट। सी एच भाभा परमाणु के जनक भी माना जाता है भारत में, तो ये वाणिज्य से नहीं थे, ये खनन और खनन और खनिज से संबंधित जो मंत्रालय था इनको मिला था। इस आधार पर देखें तो दो और तीन सही हो रहा है, दो और तीन कहाँ है भाई साहब, डी नंबर में दो और तीन है, राइट। अब देख लें नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में धन विधेयक की परिभाषा क्या एक सौ बारह में दी गई है, क्या यह स्टेटमेंट सही है, आप लोग बताएं हमें। राज्यपाल की नियुक्ति एक सौ पचपन में है, क्या स्टेटमेंट सही है? ये स्टेटमेंट तो सही है, ये आप लोग हम बताएंगे। राज्य विधान परिषद का उत्पाद उत्पादन या सृजन एक वन सिक्स नाइन में है, ये बात सही है। छह वर्ष से कम आयु के बालकों के लिए निःशुल्क शिक्षा अनिवार्य कर दिया गया है छियासी संविधान संशोधन के तहत, राइट, ये भी बात सही है। ये जो धन विधेयक की बात होती है एक सौ दस में है, राइट। तो इस आधार पर देखें तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो ये कह रहा है कितने युग में है जो सही है, तो तीन जो युग में है वो सही है, राइट। ये हूबहू upsc जैसा क्वेश्चन है, इसमें स्टेटमेंट ऐसा ही दिया था, दो हज़ार बाईस से ही शुरुआत किया था इसे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, इसमें से सत्य कथन चूज करना है, राइट। राज्य के सीमा परिवर्तन या नाम बदलने से पूर्व संसद को राज्य से अनुमति लेना अनिवार्य है क्या? जी नहीं, ये अमेरिका में ही होता है, भारत में नहीं होता है। क्यों? जो अमेरिका में क्या होता है वो राज्यों का संघ है, राज्य मिलकर के बैठे और संघ बनाए तो वो संघ बना, लेकिन भारत में वो नहीं है, राइट। इस आधार पर यह क्वेश्चन स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। उपरोक्त परिवर्तन संबंधित किसी अध्यादेश में राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति मंजूरी की आवश्यकता होती है। जी हाँ, ये बात सही है। जब अनुच्छेद एक आप पढ़ेंगे, अनुच्छेद दो पढ़ेंगे तो उसमें ये सारी चीजें दी गई है, राइट। संविधान द्वारा क्षेत्रीय एकता या राज्य के अस्तित्व की गारंटी नहीं दी गई है, बात सही है, कहीं पर यह संविधान में गारंटी नहीं दी गई है, इस आधार पर यह गलत हो जाता है। केवल एक मेरा सही हो रहा है, राइट, सही, ये सही हो जाएगा, नहीं दी गई है ना तो ये सही हो जाएगा। तो दो और तीन सही हो रहा है, तो इसमें क्या है, बी नंबर ऑप्शन जो है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बंदी प्रत्यक्षीकरण, राइट। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण किसमें दिया, किससे दिया जाता है? ये विधि के विरुद्ध किसी व्यक्ति के व्यक्ति को कोई हिरासत में ले लेता है विधि के विरुद्ध, तो उसको बंदी प्रत्यक्षीकरण के तहत दंड देता है न्यायालय, राइट। और प्रतिषेध, प्रतिषेध में क्या होता है, सार्वजनिक कर्तव्यों को नहीं जो निभाता है उसे प्रतिषेध माना जाता है। परमादेश, परमादेश क्या होता है, यह परम आदेश देता है लोक कार्यों को अधिकरण करने के लिए, राइट। और अधिकार परीक्षा, अधीनस्थ न्यायालय को सुधार संबंधी जो होता है अधिकार परीक्षा हो जाता है। इस आधार पर देखें तो एक दो तीन सही है, बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको कथन और कारण दिया है, राइट। राज्य के नीति निर्देशक तत्व गैर न्यायिक एवं विधि रूप में लागू करने की बाध्यता वाला है, बाध्यता नहीं है, राइट। तो ये स्टेटमेंट सही हो जाएगा, वहां पे कोई बाध्यता नहीं है, राइट। बाध्यता केवल किसमें है, मूल अधिकार में है, भाग तीन में है, ये भाग चार में आता है। आपको अनुच्छेद आप लोग बताएंगे किसमें आता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान निर्माताओं के अनुसार देश में व्याप व्यापक विविधता एवं पिछड़ापन इनके क्रियान्वयन में बाधक हो सकता है। ये बात सही बताया गया था जब चर्चा हो रही थी विधानसभा जो संसद सभा बैठा था कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व को मूल अधिकार की तरफ विधि के अनुकूल लाया जाए, तो उसमें चर्चा हुआ कि भाई साहब विविधता वाला देश है, इसको सब जगह लागू नहीं किया जा सकता, इस स्टेटमेंट को सही है। तो इस आधार पर देखें तो कथन जो ए है वो गलत है, आर सही है, राइट, तो ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये मिलान करने वाला है। इकसठ संविधान संशोधन किससे था, तो ये घटा दिया गया था किसके, जो वोटिंग राइट था, तो इसमें दिया हुआ है क्या, शासित पर मतदान देने की आयु जो है वो घटा दी गई थी, इस आधार पर ये हो गया। एक सौ चारवां संविधान संशोधन किस लिए लाया गया था, उसमें से क्या किया गया था, जो अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति के लिए जो सीटों का आरक्षण था उनसे बढ़ा करके 2028 तक कर दिया गया था, राइट। तो एक सौ चारवां संविधान अनुसूचित जातियों तथा जनजातियों के लिए लोकसभा में सीटों का 2030 तक कर दिया गया था, ये बात सही है। चौरासीवें संविधान संशोधन किसके लिए था, तो ये उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या के आधार पर लोकसभा और स्थानों का आवंटन 2026 के लिए बढ़ा दिया गया था। ये कौन था आपको, चौरासीवें संविधान संशोधन। और सिक्सटी नाइन में दिल्ली को केंद्र शासित बना दिया गया था। इस आधार पर देखें तो हमारा आंसर क्या होगा, एक का दो बी का तीन, ए का दो बी का तीन, एक ही से मिल जा रहा है, सी नंबर आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, जब किसी विधेयक या संकल्प के किसी भाग पर चर्चा नहीं होती है, हो पाती है, तो उस पर मतदान पूर्व चर्चा करने के लिए प्रस्ताव लाया जाता है, उसे क्या कहा जाता है? तो सीधी सी बात है, वो भाई गिलोटिन हो जाता है। कोई ऐसा विधेयक लाया गया है संसद में, लगातार उसमें चर्चा होती जा रही है, उसमें कोई एक पॉइंट बीच में से छूट गया है, तो उसी समय उसको जब ला दिया जाएगा तो उसको क्या बोलेंगे कि इस पर भी चर्चा कर लीजिए, और वो जो विधेयक वो पास होने के लिए मतदान पर पहुंचने वाला है, तो उस पर जब लाएंगे तो गिलोटिन हो जाएगा। अब आते हैं साधारण कटौती। साधारण कटौती क्या होता है भाई साहब, कोई विधेयक पास हो रहा है, उसमें साधारण मत से जो पास करने के लिए दे दिए वो साधारण कटौती हो गया। ध्यान आकर्षण, कोई विधेयक चल रहा है, जैसे हम लोग कोई भी क्वेश्चन अपने सांसद है अपने क्षेत्र के क्वेश्चन कब उठाते हैं, जीरो आवर में उठाते हैं, वैसा ही ये व्यवस्था किया गया ध्यान आकर्षण में कि पूर्व सूचना दे दिया जाएगा स्पीकर को और कहा जाएगा कि ये बहुत इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण घटना है हमारे क्षेत्र में घटा है कि मंत्री महोदय से हम पूछना चाहते हैं, तो ये ध्यान आकर्षण। कंगारू क्या होता है, कोई बहुत बड़ा ड्राफ्ट बहुत लंबा हो गया तो उसमें मेन मेन पॉइंट पर जब चर्चा होती है तो वो कंगारू होता है, छौक छौक करके इस पॉइंट पर चर्चा कर लिया, राइट। इस आधार पर देखें तो कौन सा आंसर हो जाएगा हमारा, गिलोटिन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें।
धन विधेयक से संबंधित है। धन विधेयक के संबंध में लोकसभा के स्पीकर का निर्णय अंतिम है, यह किसी न्यायालय या राष्ट्रपति द्वारा इसकी चुनौती नहीं दी सकती। ये बात सही है, न्यायालय से तो नहीं, राष्ट्रपति क्यों चुनौती देंगे भाई, उन्हीं के अनुमति से तो ये आता है, पूर्व अनुमति से आता है, राइट। तो इस आधार पर यह स्टेटमेंट क्या है, सही है, राइट। अब आते हैं, धन विधेयक को केवल मंत्री द्वारा ही पेश किया जाता है, ये बात सही है। कोई भी होगा, इसको सरकारी विधेयक भी बोलते हैं। गैर सरकारी विधेयक होता है उसे कोई भी, मतलब पक्ष का ही है चाहे विपक्ष का, कोई भी सांसद लाए तो वो गैर विधेयक, गैर सरकारी विधेयक होगा। सरकारी विधेयक उसे कहेंगे कि जो मंत्री लेकर के आए, राइट, उसको सरकारी विधेयक बोलते हैं। सरकारी विधेयक जब भी लेगा तो कोई मंत्री लेकर आएगा, ये सादा पक्ष ही लेकर के आएगा तो ये मंत्री, ये स्टेटमेंट सही है। अब कह रहे धन विधेयक को राष्ट्रपति रोक सकता है, जी राष्ट्रपति उसी पार्टी से है, वो धन विधेयक को रोक सकता है, अगर उसके मन हो तो रोक सकता है, लेकिन वो पुनः उसे वापस नहीं लौटा सकता है, राइट। तो इस आधार पर देखें तो ये तीनों स्टेटमेंट सही हो जा रहा है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर सही हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, राज्यपाल की कार्यकारी जो शक्ति शक्ति होती है उससे संबंधित है, ठीक। वह राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है, जी हाँ, वह राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति करता है, लेकिन उसे पद से हटा नहीं सकता है, ठीक। अब देते हैं, राज्य राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को सदस्यों की नियुक्ति करता है और उन्हें पद से हटा सकता है, जी नहीं, पद से हटाने के लिए आपको फिर संसद आना पड़ेगा, वो प्रक्रिया हो जाएगी जटिल। राज्य के उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है और उन्हें पद से विमुक्ति नहीं करता है, ये बात भी सही है, राइट, ये सही है, सही है। अब देखते हैं फोर्थ नंबर, वह राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति करता है और उनकी सेवा शर्तों की कार्यावधि तय करता है, जी नहीं, वो नहीं करता है, तो ये भी गलत। इस आधार पर एक तीन सही है। एक तीन किसमें है भाई साहब, क्या पूछ रहा है इसमें कि कौन से कथन सत्य हैं। एक क्वेश्चन गलत हो गया, ये भी विमुक्त, ये भी गलत। इस आधार पर देखें तो ये क्वेश्चन ओनली ए ऑप्शन सही हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसमें एक क्वेश्चन जरूर रहता है पंचायती राज से संबंधित जो है उसमें एक क्वेश्चन रहेगा, जैसे पंचायती राज से संबंधित जो है अनुच्छेद 40 में दिया हुआ है और फिर 243 में दिया हुआ है, उसमें कैटेगरी बांटा हुआ है 243 से लेकर के एन तक, और उसमें भाग बांटा हुआ है। जैसे हम लोग पढ़ते हैं ग्यारहवीं सूची और बारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची में क्या पढ़ते हैं कि ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज से संबंधित है और बारहवीं अनुसूची में क्या है तो नगर नगर नगरीकरण नगर निगम से संबंधित है। तो फिर उनमें क्वेश्चन आता है कि जो ग्यारहवीं सूची में पंचायती राज से संबंधित है उसमें कितने विषय हैं, तो उनतीस विषय हैं। नगर पंचायत में कितने, अठारह विषय हैं। तो उसी उनतीस विषय में जो है ये देखते हैं दो सौ तैंतालीस वाले में कि इसमें कौन से सही हैं। क्या दो सौ तैंतालीस ई में सीटों का आवंटन है? जी नहीं, डी में चौथा में सीटों का आवंटन है। तो इसी आधार पर देखें तो ये स्टेटमेंट यही गलत हो जा रहा है। इसमें पूछ क्या रहा है, कि गलत क्वेश्चन पूछ रहा है। भाई साहब एक ही मिल गया, ए नंबर गलत, बाकी सब सही है। दो सौ तैंतालीस जी में पंचायतों की शक्ति और प्राधिकरण तथा उत्तरदायित्व दिया गया है। दो सौ तैंतालीस के में पंचायतों का चुनाव दिया गया है और दो सौ तैंतालीस एस में पंचायतों की कार्यकारिणी शक्ति को दिया गया है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। विधि का अर्थ देश के वस्तुओं और सेवाओं की उत्पादन क्षमता में वृद्धि करना है, ठीक है। समृद्धि का, आर्थिक समृद्धि का परिणाम सूचका सूचक घरेलू उत्पादन जीडीपी में निरंतर वृद्धि है। जी दोनों स्टेटमेंट सही है। इधर आधार पर देखें तो असत्य पूछ रहा है, तो इसमें से कोई असत्य नहीं है, राइट। तो असत्य डी नंबर हो जाएगा, इसमें कोई असत्य नहीं है, राइट। आंसर आप लोग सी ना लगा करके डी लगाएंगे क्योंकि इसमें असत्य पूछ रहा है, याद रखेंगे। अब देख रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आयात प्रतिस्थापन का अर्थ क्या होता है, इसको हम लोग समझ लें। आयात प्रतिस्थापन, जैसे हम लोग पढ़े हैं खुली अर्थव्यवस्था, क्लोज इकोनॉमी और ओपन इकोनॉमी। जो क्लोज इकोनॉमी हम लोगों ने कब तक लगभग में अपनाया था, उन्नीस सौ इक्यानवे के पहले तक। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद ए, क्या आ जाता है, एलपीजी आ जाता है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। जब ये आ जाता है तो हमारा क्या हो जाता है, ओपन इकोनॉमी हो जाता है। तो वही कह रहा है कि आयात प्रतिस्थापन का मतलब क्या होता है, अंतर्मुखी व्यापार नीति होता है। उससे पहले हम लोग क्या करते थे, अपने आवश्यकताओं की पूर्ति खुद से ही कर लेते थे, इधर का सामान उधर कर लेते थे, वैसे ही अपना चलते। जब ओपन इकोनॉमी हो गया तो हम लोग क्या हो गए, खुली अर्थव्यवस्था हो गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, बजट 2024-25 के तहत निम्नलिखित मदों पर सर्वाधिक जो व्यय किया गया है उस किसमें किया गया है, केंद्रीय बजट की बात कर रहा है, तो सर्वाधिक जो किया गया है किस मद पे किया गया है, तो रक्षा पर किया गया है। उसके बाद किस पे किया गया है, ग्रामीण विकास पर किया गया है। तो उसमें देखते हैं रक्षा है क्या, जी नहीं, रक्षा नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, राइट। सबसे पहले आपको रक्षा, तब ग्रामीण विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बजट के संबंध में असत्य कथन को देखना है, इसमें असत्य कौन है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ बारह में बजट संबंधी विवरण का वर्णन, जी बात सही है। संविधान के बजट, संविधान में बजट शब्द का उल्लेख नहीं किया गया, राइट, ये बात सही है। वित्तीय व्यवस्था की बात की गई है। वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग बजट तैयार करने के लिए नोडल निकाय है, क्या ये स्टेटमेंट सही है, आप लोग बताएंगे। अंतरिम बजट के लिए कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं है, कोई संवैधानिक प्रावधान नहीं है अंतरिम बजट के लिए। अब आता है कि केंद्रीय मंत्रालय के क्या राजस्व विभाग करते हैं, जी राजस्व विभाग के क्यों करेंगे भाई साहब, इसके लिए जो आर्थिक विभाग के मंत्रालय के जो अधीन कार्य करते हैं राज आर्थिक विभाग वो होता है। इस आधार पर देखें तो असत्य पूछ रहा है तो सी नंबर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, मुद्रा के अवमूल्यन से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? इसमें पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा मुद्रा अवमूल्यन हो जाएगा जो वो हम लोग के लिए घाटे होगा या नाफा होगा, राइट। देखते हैं, इस प्रक्रिया में मुद्रा अवमूल्यन करने वाला देश का आयात कम और निर्यात बढ़ जाता है। जी सही, ये बात सही है, राइट। इस प्रक्रिया से मुद्रा अवमूल्यन करने वाला देश में विदेशी निवेश में कमी आ जाती है, क्या ये बात सही है? जी नहीं, ये बात सही नहीं है। हमें सत्य पूछ रहा है तो सत्य निकाल लिए, बात सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए क्या करते हैं, राष्ट्रीय जो आय होता है उसको सभी जनसंख्या से भाग दे देते हैं तो हम लोग को प्रति व्यक्ति आय निकल जाता है। तो इसमें देखें किस कैसे होगा, पूछ रहा है कि प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम के बारे में पूछ रहा है, तो इसमें क्या बाजार कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद जी नहीं, साधारण लागत पर सकल घरेलू उत्पाद जी नहीं, राष्ट्रीय आय होगा, राष्ट्रीय आय पर आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुद्रा स्फीति इन्फ्लेशन के अवस्था में निम्नलिखित किन्हें लाभ होता है? भाई एक ही व्यक्ति को तो लाभ होता है, ऋणी को लाभ होता है, बाकी सबको तो हानि होता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, लेनदार, ऋणी को लाभ होता है। ऑप्शन क्या होगा, ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा, बाकी सबको घाटा होता है। निम्नलिखित कथनों पर पंचवर्षीय योजना के मानव संसाधन विकास पर केंद्रित करें। प्रथम द्वितीय क्या था भाई, प्रथम में क्या था, कृषि सिंचाई से संबंधित था, द्वितीय में क्या था, उद्योग से संबंधित था, तृतीय में क्या था, उसमें आत्मनिर्भर, जिसमें जय जवान जय किसान दिया गया था, उसका मतलब क्या था, आत्मनिर्भर हो। इसी आधार पर पांचवी जो है क्या था, उसमें गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था, गरीबी हटाओ जो आठवीं पंचवर्षीय योजना है यह क्या है, ये मानव संसाधन विकास पर केंद्रित है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भंडारी समिति का किससे संबंधित है, राइट। इसमें आप लोग देखें एक बार, बताएं कौन सा आंसर होगा। स्वामीनाथन समिति कौन है, रंगराजन समिति कौन है, चिलैया समिति का क्या है। भंडारी समिति एक तो लगा देते हैं, ग्रामीण क्षेत्रों के बैंकों की अवसंरचना से संबंधित था। जो रंगराजन समिति क्या है, रंगराजन समिति आपका भू संतुलन हो जाएगा। स्वामीनाथन किससे थे, जनसंख्या से संबंधित थे। अब इतना ही पे हम लोग मिला लेंगे तो बच गए चेलैया, चेलैया किससे थे, कर सुधार से थे, राइट। तो भंडारी समिति एक का क्या हो जाएगा, चार, एक का चार कहाँ एक ही से मिल गया। ऐसे जो इकोनॉमी वाले क्वेश्चन एक निकाल लीजिए नहीं मिल जाता है, लेकिन ध्यान रखें भंडारी समिति किससे था, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना से था। स्वामीनाथन समिति किससे था, जनसंख्या नीति से था। रंगराजन समिति किससे था, भुगतान संतुलन से था। और राजा चेलैया समिति किससे था, तो कर सुधार से संबंधित था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक नियोजन से संबंधित क्वेश्चन विषय पूछा है किस सूची में, संघ सूची में, राज्य सूची में, समवर्ती सूची में। क्वेश्चन ये आ सकता है कि संघ सूची में कितने विषय हैं, राज्य सूची में कितने विषय हैं और समवर्ती सूची में कितने विषय हैं। आप लोग कमेंट में बताएंगे हमें। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये समवर्ती सूची में डाल दिया गया है, राइट। बाद में ये समवर्ती सूची के राज्य सूची भी काम, राज्य भी कानून बना सकता है और केंद्र भी बना सकता है। चालू घाटा के संबंध में पूछ रहा है, चालू पहले तो देख ले चालू मत क्या होता है और जो करंट क्या होता है, राइट। जो चालू वाले में ये सभी हो जाएंगे, दिख रहा है क्या, वस्तुओं का आयात भी हो जाएगा, सेवाओं में व्यापार भी हो जाएगा, वस्तुओं का निर्यात भी हो जाएगा, प्रेषित धन भी हो जाएगा, रेमिटेंस जिसको बोलते हैं, उपहार भी हो जाएगा। इस आधार पर देखें तो क्या है, एक दो तीन चार पाँच से भी हो रहा है, तो ये डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, राइट। बैंकिंग दर में वृद्धि सामान्यतः इस बात पर संकेत करता है, किस बात पर करता है भाई साहब, बैंकिंग दर में अगर वृद्धि कर देता है आरबीआई, बैंकिंग दर में वृद्धि कर देगा तो ब्याज दर मुक्त हो जाएगा, लोन महंगा हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा इसमें, केंद्रीय बैंक अब वाणिज्यिक बैंकों को कर्ज नहीं देगा, ये गलत बात है। केंद्रीय बैंक सस्ती मुद्रा नीति का अनुसरण, जी नहीं, केंद्रीय बैंक महंगी वृद्धि करने का मतलब हुआ क्या, महंगी। केंद्रीय बैंक जो है अब मौद्रिक नीति का जो प्रयोग और टाइट मॉनेटरी पॉलिसी बोलते हैं इसको, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अल्पकाल में भारतीय रिजर्व बैंक जो है कि जिस ब्याज दर पर अल्पकाल छोटा शॉर्ट टर्म के लिए जब ब्याज पर देता है तो वो किस पे देता है, क्या बैंक दर, रेपो दर, ब्याज दर, रिवर्स रेपो दर? भाई साहब ये रेपो दर जो आर आर होता है इस पर शॉर्ट टर्म के लिए देता है, राइट। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाता है आपका, बिहार के उस क्रांतिकारी का नाम बताइए। अब Bihar Special से संबंधित क्वेश्चन यहाँ हो जा रहा है, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक में भाग लिया था। ये कहाँ हुआ था भाई साहब, याद रखेंगे 1928 में जो हो रहा है ये कहाँ, फिरोज शाह कोटला मैदान में, उस उसमें अध्यक्ष के रूप में देखा जाए तो कौन, भगत सिंह हो रहा है, राइट। तो बिहार से कौन भाग ले रहे हैं, वो फणींद्र नाथ घोष भाग ले रहे हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार में व्यक्तिगत सत्याग्रह के दूसरे सत्याग्रही कौन थे? सिक्सटी सेवेंथ bpsc में, सिक्सटी bpsc में और सिक्सटी सेवेंथ bpsc में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जो सत्याग्रह हुआ था उसमें प्रथम सत्याग्रही कौन थे, भारत के रूप पर यहाँ बिहार में पूछ रहा है। तो भारत में देखा जाए सबसे प्रथम सत्याग्रही कौन थे, तो भूदान आंदोलन किसने किया था आप लोग बताएंगे, वो थे। दो नंबर पे कौन थे ये भी बताएंगे, तीन नंबर पे कौन थे ये भी आप लोग बताएंगे, राइट। अब यहाँ आते हैं कि बिहार में वो लोग कौन थे। एक नंबर पे श्री कृष्ण सिंह थे, एक नंबर। दो नंबर पे कौन थे तो अनुग्रह नारायण सिंह थे, और तीन नंबर पे के कौन थे तो राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान नवंबर 1920 में किस स्थान पर नक् नशाबंदी आंदोलन चलाया गया था? नशा आंदोलन बहुत चलाया गया था, गांधी जी इसके गांधी जी के द्वारा ये चला चलाया जा रहा था, जगह जगह पर महिलाओं को प्रेरित किया जा रहा था। तो ये कौन सा बिहार में जगह था? तो वो डुमराव था। आप लोग या हमें बताएंगे कि डुमराव कहाँ पड़ता है, राइट। जब आप बक्सर के तरफ इधर आते हैं, भोजपुर की तरफ, तो डुमराव पड़ता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वनावरण प्रतिशत की दृष्टि से बिहार के निम्नलिखित जिलों का अवरोही क्रम में बताना है। भाई साहब हम जो लेक्चर लिए हुए हैं, आप Bhawna Education HUB के जो प्लेलिस्ट में जाएंगे उसमें ये बहुत सारे लेक्चर, ज़्यादा तो नहीं है, आठ नौ लेक्चर है, उसमें क्रम से देखिए, इससे बहुत ऐसे क्वेश्चन है कि आप उसमें देख लेते हैं कि आपको यहाँ बनाने में आसानी मिलेगी। वहाँ ये क्वेश्चन बनाया गया है, राइट। तो इसमें वनावरण में प्रतिशत पूछ रहा है, राइट। तो जिला के अनुसार तो सबसे ज़्यादा कौन हो जाता है, आपको विंध्यन श्रेणी में याद रखना है, वो कैमूर, सब में दिया है, तीन में कैमूर दिया हुआ है, तो छांटना है। कैमूर के बाद जस्ट बताए कि वो जो हो जाएगा जमुई, कैमूर, जमुई, नवादा, मुंगेर, राइट। हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार के किस जनजाति ने कांग्रेस के गया अधिवेशन में भाग लिया था? और एक गया अधिवेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ बाईस में हुआ था। इसका अध्यक्ष किया था चितरंजन दास थे, चितरंजन दास, सी आर दास जिनको बोलते हैं। क्वेश्चन ये भी पूछता है कि सुभाष चंद्र बोस के जो रा, राजनीतिक गुरु कौन थे, उनके गुरु तो यही सी आर दास थे, राइट। अब आता है कि उसमें उस समय ये कौन भाग लिए थे, राइट। तो उसमें एक ही जो जनजाति था उरांव, यही भाग लिया था, राइट। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा आंसर, राइट। अब क्वेश्चन, बिहार में दो कांग्रेस का अधिवेशन एक पाटलिपुत्र पटना में हुआ है, जो हुआ है आपको उन्नीस सौ बारह में, और दूसरा का उन्नीस सौ बाईस में गया अधिवेशन हुआ है। और वहां पे गया अधिवेशन का अध्यक्ष कौन है, सी आर दास हैं। आप लोग कमेंट में बताएं कि जो उन्नीस सौ बारह में हुआ है पटना में, उसका अध्यक्ष कौन थे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाता है निम्नलिखित को सुमेलित करना है, राइट। अब इसमें देखना है कि चेरो, ये सिक्सटी सेवन bpsc में चेरो जनजाति से संबंधित पूछ लिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है। अब आते हैं, चेरो जो विद्रोह हुआ था ये अठारह सौ से अठारह सौ दो में हुआ था, बात सही है। कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस बत्तीस में, भूमिज विद्रोह ये अठारह सौ बत्तीस तैंतीस में, संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन में। क्वेश्चन ये पूछ दिया था कि अठारह सौ सत्तावन के जो क्रांति हुआ था जस्ट उसके पहले कौन क्रांति, कौन आंदोलन हुआ था, ये आपको कौन हो जाएगा, तो संथाल विद्रोह हो जाएगा, राइट। तो इस आधार पे देखें तो एक दो तीन चार क्रम कहाँ से है, तो ए नंबर में हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार में जो चौथा कृषि रोड मैप हुआ है, भाई साहब ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, राइट। सबसे पहले जो कृषि रोड मैप कब आया था, दो हज़ार आठ में आया था। फिर ये चौथा कब आया, तो आपको आया एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च दो हज़ार अट्ठाईस तक। अब क्वेश्चन ये पूछ देगा इसका उद्घाटन किसने किया था और कहाँ हुआ था, तो पटना में हुआ था। किसने किया, तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार में ग्राम सभा का कोरम जो होता है, ग्राम सभा जो पंचायत बैठती है उसका कोरम क्या होगा? तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि लोकसभा या राज्यसभा या विधानसभा जो होता है उसका कोरम कितना है, तो उसका कोरम हो जाता है एक बटा दस, और जो इसका कोरम हो जाता है ग्राम पंचायत का उसका एक बटा बीस भाग, यानी पाँच प्रतिशत कोई भी सदस्य आ गए तो वो कोरम हो गया और वो पंचायत बैठ जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार के सुप्रसिद्ध जो सूफी सफरुद्दीन मनेरी का संबंध किस सूफी संत से था? तो याद रखना है बिहार में जो सबसे ज्यादा जो फेमस थे वो फिरदौसी थे, राइट। इसका आंसर क्या होगा? फिरदौसी हो जाएगा। बिहार में सर्वाधिक आम उत्पादन वाले तीन जिले बताना है, राइट। आम के उत्पादन में तो सबको जानता है भाई, दरभंगा, दरभंगा में मछली उत्पादन भी होता है, उसी के किनारे फुलवारी है, राइट। तो दरभंगा के बाद पूर्वी चंपारण हो जाता है, उसके वैशाली हो जाता है, राइट। तब पूछ देता है भाई साहब केला में बताइए, तो हम लोग को पूरा याद है कि हा-, हाजीपुर का केला बहुत फेमस है, लेकिन हाजीपुर एक नंबर पे नहीं है, मधुबनी एक नंबर पे है, मधुबनी मुजफ्फरपुर, हाँ, तब हाजीपुर हो जाता है। अब देखते हैं अमरूद में ऐसा ही पूछ देगा तो हो जाएगा नालंदा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कह रहा है कर्मनाशा जो जलप्रपात है बक्सर, क्या कर्मनाशा जलप्रपात जो बक्सर में है? तो ये बात सही है, गलत यहाँ क्वेश्चन कह रहा है। जो मझहर कुंड है जलप्रपात वो नालंदा में, जी नहीं, मझहर जो है रोहतास में है, रोहतास में है। इसीलिए बोल रहे हैं कि जो लेक्चर हम लिए हुए हैं आठ नौ लेक्चर, अगर वो देख लेते हैं तो बिहार से क्वेश्चन छूटना ही संभव है भाई साहब, इतना अच्छा उसमें लिए हैं, राइट। अब देखते हैं जीआर कुंड जो है भोजपुर में, ये सही है, भोजपुर जिसको आरा, तेलहर कुंड कैमूर, ये भी बात सही है। इस आधार पर देखें तो हमारा क्या हो जाएगा, बी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पटना उच्च न्यायालय का गठन भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के मांटोमिलो जो है तीन फरवरी उन्नीस सौ सोलह को हुई थी, यह स्टेटमेंट सही है। पटना उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश sir Edward Maynard Des Chamber Kemere थे, राइट, बात सही है, राइट। पटना उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश के विनोद चंद्रन है, याद रखना है कौन है मुख्य न्यायाधीश, के विनोद चंद्रन। अभी कह रहा है उच्च न्यायालय में पटना में मुख्य न्यायाधीश सहित उनतीस न्यायाधीश तथा चौदह अतिरिक्त न्यायाधीश थे, ये भी बात सही है। लेकिन अभी टोटल न्यायाधीश ये अतिरिक्त अलग होते हैं, और टोटल न्यायाधीशों की बात की जाए तो पटना उच्च न्यायालय में अभी थर्टी थ्री जो है वो न्यायाधीश है। इस आधार पर देखें तो ये चत, नहीं, ये गलत हो जाएगा। इस आधार पर देखें तो एक दो तीन हमारा एप्पल जो है वो सही हो जा रहा है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक सौ आठ, बिहार में, बिहार में जूट के तीन बड़े कारखाने हैं, पूर्णिया, कटिहार एवं दरभंगा है, क्या ये बात सही है? पूर्णिया, कटिहार, दरभंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्टेटमेंट, बिहार के पश्चिमी बंगाल के बाद दूसरा सर्वाधिक जूट उत्पादन, ये बात सही है। मखाना उत्पादन देश में प्रथम और एकमात्र है। चीनी उत्पादन में क्या बिहार दूसरे स्थान पर है? जी नहीं, चीनी लीची के उत्पादन में बिहार जो है वो प्रथम पे है, राइट, दूसरा पर उत्तर प्रदेश है। इस आधार पर देखें तो कौन सा स्टेटमेंट है जो गलत हो जाएगा? चार नंबर का स्टेटमेंट को हटाइए।
और मखाना में हो जाएगा, बिहार में पश्चिम बंगाल के दूसरे, ये बात सही है। तो ये आपका कौन कौन सा स्टेटमेंट जो है हमारा सही हो जाएगा, चार हटाइए, चार यहाँ हट रहा है, चार यहाँ हट रहा है, चार यहाँ हट रहा है। इस आधार पे देखें तो एक और जो दो स्टेटमेंट है ये सही है, दो तीन, दो तीन सही होगा, राइट, ये स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन में कुछ मिसमैच हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार की भौगोलिक चट्टान से संबंधित है। तो सबसे पहले बिहार की नक्शा एक बना लेते हैं छोटा सा, ये आपका जब ऐसे बना लेते हैं, ऐसे पढ़ाई करते हैं ना, बहुत क्वेश्चन है जो है सही होता है, बिहार के बीचों बीच से है, राइट। तो जो ये भाग है, ये पीला वाला भाग, ये आपको हो जाता है टर्शियरी, तृतीय क्रम में। ये भाग और ये टोटल गंगा के मैदानी जो होता है क्वाटरनरी, यानी चतुर्थ, ये तीन हो गया। और ये टोटल इतना वाला भाग जो होता है विंध्यन श्रेणी में, ये आपको क्या हो जाते हैं विंध्यन श्रेणी के, ये द्वितीय श्रेणी में हो जाते हैं। बाकी ये पूरा भाग जो होता है धारवाड़ क्रम का हो जाता है, राइट। तो अब इसमें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है भाई साहब, धारवाड़ क्रम के जो चट्टान है, तो धारवाड़ क्रम कौन हो जा रहा है, ये सारे भाग में हो जा रहा है। तो ये धारवाड़ में कौन हो रहा है, दक्षिण पूर्व वाला भाग। देखिए दक्षिण पूर्व कहाँ है, दक्षिण पूर्व बिहार में जैसे मुंगेर नवादा गया वाले में, तो एक नंबर का क्या हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा। अब विंध्यन श्रेणी सबसे बताइए इस सेट में, तो वो हो जाएगा दक्षिण पश्चिम वाले। दक्षिण पश्चिम कहाँ है, ये वाले दक्षिण पश्चिम, कलर चेंज कर लेते हैं, दक्षिण पश्चिम वाले ये हो गया। अब कह रहा है टर्सियरी, छोटा सा तो यही भाग तो बचा है टर्सियरी ये वाला, तो ये हो जाएगा तराई वाले भाग। टर्सियरी कहाँ गया, बिहार के हिमालय तराई क्षेत्र में, पश्चिमी चंपारण में। और बच गया कौन, क्वाटरनरी। सबसे ज्यादा क्या है, गंगा के मैदान में, ये गंगा के मैदान वाले क्वाटरनरी है। तो इस आधार पे हम लोग देखेंगे तो ए का क्या हो जाएगा तीन, बी का क्या हो जाएगा चार, ए का तीन बी का चार, दो में है। अब आते हैं सी का एक, सी का एक, यानी हमारा जो आंसर होगा क्या हो जाएगा, तीन नंबर हमारा आंसर हो जाएगा, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है असत्य क्वेश्चन यहाँ पर दे रहा है, कह रहा है सोहर शिशुओं के जन्म पर महिलाओं द्वारा गाया जाता है, राइट। ये स्टेटमेंट बिहार के लिए सही है, राइट। कजरी जो है सावन के समय युवक युवतियों द्वारा गाए जाने वाले एक लोकगीत है, ये स्टेटमेंट भी सही है। झरनी जो है ये मुहर्रम के समय में गाया जाता है, ये भी बात सही है। चैता, चैता चैत में गाया जाता है, फागुन माह में नहीं गाया जाता है, चैत में। इस आधार पर ये गलत हो जाएगा, गलत पूछा है तो डी हो जाएगा ऑप्शन, राइट।
कह रहा है विधेयक निर्माण 2024 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। क्या यह गुजरात सर, सरकार ने यह विधेयक पारित किया है? जी नहीं, यह गुजरात नहीं, ये विदेशी निवेश जो है उसको प्राप्त करने के लिए उत्तर प्रदेश ने, यूपी ने यह पारित किया है। यह बुनियादी ढांचा से संबंधित, राइट, ये सही है, तो दो नंबर सही है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिव्य दिव्य कला मेला और दिव्य कला शक्ति, दिव्य जहां भी पूछेगा तो ये दिव्यांगों से संबंधित हो जाएगा। इसका आयोजन पर्यटन मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। जी नहीं, इसका पर्यटन मंत्रालय नहीं होगा। इस आयोजन का इसका आयोजन जयपुर में किया गया था, यह स्टेटमेंट सही है। इसका उद्देश्य देश भर में दिव्यांग उद्यमियों के कारीगरों की प्रतिभा को उजागर करना है। तो दो तीन हमारा सही हो रहा है, तो केवल कितना स्टेटमेंट है जो सही हो रहा है, तो इसमें दो स्टेटमेंट सही हो रहा है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेशन तो लंबा होगा लेकिन क्वेश्चन बहुत मस्त सॉल्व हो रहा है, राइट। प्रोजेक्ट नेक्सस से क्या संबंध है? प्रोजेक्ट नेक्सस जो है वो आरबीआई से संबंधित है, राइट। तो यह भारतीय रिजर्व बैंक आसियान देशों से संबंधित संयुक्त है, तो यह स्टेटमेंट सही है। यह सीमा पार आतंकवादी वित्त पोषण से संबंधित, जी नहीं, आतंकवादी नहीं, जो ये इन देशों से संबंधित है, पैसा को कैसे आदान प्रदान किया जाए उससे संबंधित है। तो स्टेटमेंट कौन सत्य पूछ रहा है, ये नंबर सही हो जाएगा। भारत का कौन सा राज्य दस वर्षों के लिए सड़क सुरक्षा कार्य योजना अपनाने वाला पहला राज्य बन गया है? तो ये भाई साहब ये राजस्थान है। दस साल तक आप सुरक्षा दीजिएगा तभी आपको पैसा मिलेगा, टेंडर पास कराइएगा। अब कह रहा है बीडी रोबन कॉन इंडिया 2024 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यह दिल्ली में आयोजित किया गया है, जी बात सही है। आईआईटी दिल्ली और प्रसार भारती द्वारा आयोजित किया, ये भी बात सही है, राइट। तो इस आधार पर देखिए तो गलत क्वेश्चन पूछ रहा है, तो इसमें हो जाएगा डी, दोनों में से कोई गलत नहीं है। अब कह रहा है स्टार्म एक्स क्या है? स्टार्म एक्स जो है एक स्पीड कार रेसिंग है। स्पीड कार रेसिंग कहाँ हुआ था? आपको ओडिशा में हुआ था। इस आधार पर हमारा आंसर देखिए क्या होगा, सी हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार ने पहली बार राष्ट्रीय toll free anti narcotics helpline शुरू की है। नारकोटिक्स वही जो मादक पदार्थों से है, अगर कहीं भंडारण हो रहा है तो कहीं कुछ हो रहा है तो मानस करके एक ए, ए, मेल है वहां कर सकते हैं, या उन्नीस सौ तैंतीस पर आप उसका जवाब अथी सूचना दे सकते हैं। इस आधार पर बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, जो अमृत वृष्टि योजना है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है या इसे बताएंगे। क्या यह कृषि मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया? यह जामा योजना है, इसमें बताएंगे। ये तो जामा योजना है लेकिन कृषि मंत्रालय द्वारा नहीं है, राइट। इस आधार पर देखें तो हमारा बी नंबर आंसर सही हो जाएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उद्घाटित किए गए ठाणे बोल बोरीवली जुड़वा सुरंग में, जुड़वा मतलब एक तरफ से जाएगा एक तरफ से आएगा, डबल लेन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यह भारत की सबसे लंबी और सबसे शहरी सुरंग है, लंबी सबसे लंबी सुरंग है, बात सही है। ये कहाँ है? महाराष्ट्र में, थाने में है, राइट।
अब कह रहे हैं सुरंग की लंबाई, सुरंग की लंबाई दस दशमलव आठ किलोमीटर है, जी नहीं, जो इसका है ग्यारह दशमलव आठ किलोमीटर, इस आधार पर दो गलत हो जाएगा, तो इसमें हमारा गलत पूछ रहा है तो दो नंबर बी नंबर गलत हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार सरकार द्वारा प्रथम ट्रांसजेंडर सब इंस्पेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर हो जाएगा माधवी मधु कश्यप। माधवी मधु कश्यप किस जिला से है? तो भागलपुर जिला से है। ये कहाँ है? तो बिहार में है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोलंबो प्रक्रिया के संबंध में एक संस्था है, एशिया से संबंधित ये संस्था है। अब कह रहा है कोलंबो प्रतिक्रिया एक क्षेत्रीय परामर्श के लिए जिसमें एशिया के बारह सदस्य देश शामिल है। जी सही है, राइट सही है। भारत ने मॉरिशस के कोलंबो प्रक्रिया के अध्यक्ष के रूप में इसकी पहली बैठक की अध्यक्षता की। जी नहीं, ये पहली बैठक की अध्यक्षता यहाँ नहीं कर रहा है, वो जेनेवा में किया था भारत ने, तो यहाँ कोलंबो नहीं जेनेवा हो जाएगा, राइट। तो ये दो नंबर गलत हो जाएगा, एक नंबर सही होगा। इसमें गलत क्वेश्चन पूछ रहा है तो बी नंबर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिर्गी के दौरान नियंत्रित करने के लिए पहला मस्तिष्क प्रत्यारोपण का, भाई साहब ये गर्दन काट के दूसरा गर्दन, सोच लो कितना भयानक आगे तक विज्ञान पहुंच चुका है, गर्दन प्रत्यारोपण हो जा रहा है। ये सबसे पहले कहा जो व्यक्ति को मिर्गी बार बार होता था तो भाई साहब उसको एक और करना पड़ेगा, जो हीमोफीलिया बीमारी है जिसको राज रा, राजा रानी को होता है उसको भी करना पड़ेगा। अभी तो वो नहीं किया लेकिन सिर प्रत्यारोपण हो गया है। अब ये कौन किया है? तो ये ब्रिटेन किया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व की पहली जो सौ परसेंट हाइड्रोजन संचालित वाणिज्य यात्री नौका जो है एमबी सीचेज कहाँ पर है? तो ये कहाँ पे है आप लोग बताने की कोशिश करें, यूएसए में तो है, आप लोग बताएं कहाँ पे है ये। बहुत मस्त महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हाइड्रोजन से संबंधित है। क्या होगा इसका आंसर बताने की कोशिश करें आप लोग। हम्म क्या होगा इसका आंसर? दुनिया की पहली जो सौ परसेंट हाइड्रोजन चालित वाणिज्यिक यात्री है, तो इसका आंसर हो जाएगा San Francisco USA, right. Next देखते हैं, ये पूछता है क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ था भारत का कितना रैंकिंग था। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो है 2024 में जुलाई संस्करण में ये प्रकाशित हुआ, इसमें कह रहा है जापान के पास दुनिया का प्रथम सब शक्तिशाली जो पहला पासपोर्ट जो है सबसे शक्तिशाली क्या वो जापान के पास है? पहले था 2023 में था, लेकिन अब बदल गया है। अब ये कहाँ किसके पास चला गया है? तो ये चला गया है सिंगापुर के पास।
अब कह रहा है भारत इस सूचकांक में इक्यासीवें स्थान पे था, जी नहीं पहले था, अब हो गया कितना, बेरासीवें स्थान पे हो गया है, 82 स्थान पे। इस आधार पे देखें तो इसमें पूछ क्या रहा है, सत्य क्वेश्चन पूछ रहा है, तो भाई साहब इसमें ना ए सही है ना बी, तो इसका हो जाएगा डी नंबर आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस देश ने भारत को मोंगला पोर्ट बंदरगाह, भाई साहब जस्ट हसीना कुछ दिन पहले ये थी पोर्ट भारत को सौंपी थी, मोंगला कहाँ है, तो ये बंगाल की खाड़ी में है, बांग्लादेश में। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा। अब तक उसके बाद तख्ता पलट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लंबी दूरी के जो ग्लाइड बम है उसको गौरव नाम दिया गया है, उसके बारे में संबंध में है, ये साइंस टेक से क्वेश्चन है। डीआरडीओ ने वायुसेना के सुखोई थर्टी एम के वन लड़ाकू विमान से अपना पहला सफल परीक्षण किया, ये स्टेटमेंट सही है। दूसरा नंबर, यह हवा से छोड़ा जाने वाला एक, एक हजार किलोमीटर वजनी ग्लाइड बम है जो लंबी दूरी पर स्थित लक्ष्यों को भेदने में सक्षम है, ये भी सही है। इसे हैदराबाद स्थित रिसर्च सेंटर इमारत आर, आर सी आई ने विकसित किया, ये भी सही है। इस आधार पर देखें तो सभी कथन सही है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसरो और जापान अंतरिक्ष एजेंसी ने ओफिक्स क्षुद्र ग्रह का अध्ययन करने के लिए मिशन रामोसिस शुरू की घोषणा की है, क्या यह स्टेटमेंट सही है? अब तक का सबसे शक्तिशाली गैर परमाणु विस्फोटक सेबेक्स टू चीनी सेना ने शामिल किया है, जी नहीं, ये चीनी सेना नहीं, भारत किया है सबसे शक्तिशाली, राइट। तो इस आधार पर देखिए सत्य क्वेश्चन पूछ रहा है, तो ये भारत और जापान के बीच में किया गया है क्या, ये आप लोग बताएंगे। इसरो और जापान जी नहीं है, यहाँ पर यूरोपियन ईयू है, यूरोपियन यूनियन के तहत ये किया गया है और ये भारत किया हुआ है, राइट। तो इस आधार पर देखें तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व बैंक द्वारा ईज ऑफ डूइंग, पहले आता था ईज ऑफ डूइंग, भारत भी विरोध किया हुआ है, अब उसको हटा करके दूसरा कौन ऐसा रिपोर्ट लाया जा रहा है उसी पर बात कर रहा है, तो बी रेडी करके लाया जा रहा है। बी रेडी यहाँ पे है, बिजनेस रेडी, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर आंसर हो जाएगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अब लोग हम अंतिम पड़ाव पे आए हैं, थोड़ा सा हिम्मत और बना के रखेंगे। बांग्लादेश ने भारत के साथ अनुसंधान और सांस्कृतिक क्षेत्रों में सहयोग आदान प्रदान करने के लिए मैत्री अनुदान की घोषणा की है। भारत और बांग्लादेश नहीं, यहाँ पर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, क्या हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया, ये स्टेटमेंट गलत है। मलेशिया के आवारा कुत्तों ने सड़कों पर हटाने के लिए उन्हें आश्रय स्थलों पर भेजने के लिए नरसंहार कानून पेश किया। जी मलेशिया नहीं, ये हो जाएगा टर्की, राइट। ये करंट का क्वेश्चन है, तो इस आधार पर सत्य देखना है तो दोनों हो जाएगा, एक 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 और दो दोनों गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ऑस्ट्रेलिया में मैत्री, याद रखिएगा उनकी जो दिवस, दो दिवसीय यात्रा थी मैं ऑस्ट्रेलिया में न होकर के कहाँ थी, मॉरिशस।
मॉरिशस में ये मैत्री हुआ है, राइट। और कह रहा है गेवरा और कुसुमक जो कोयला खदान है क्या झारखंड में स्थित है क्या? भाई साहब ये क्वेश्चन आया ही क्यों है? क्यों कि जो विश्व की पांच बड़े ऐसे खदान है उसमें पहला, दूसरा और तीसरा जो है ये भारत के खदान है। कौन? गोहरा और कुसमुंडा, ये कहाँ है? छत्तीसगढ़ में है। इसमें गलत कह रहा है तो दोनों कथन गलत है, राइट। कह रहा है नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क में 2024 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसे यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यूजीसी द्वारा जारी किया जाता है, बात सही है। इसे आईआईटी मद्रास ने ओवरऑल कैटेगरी में प्रथम स्थान प्राप्त किया, ये भी बात सही है। मैनेजमेंट कैटेगरी में शीर्ष स्थान आईआईएम अहमदाबाद है और रिसर्च कैटेगरी में आईआईएससी बंगलुरु है। ये दोनों सब सही है, तो इस आधार पर देखें तो डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें मिलान करने वाला है कौन टर्बाइन स्थापित करने वाला देश का पहला जो टाइगर रिजर्व है वो केरल का, केरल में है। और झूमर नृत्य प्रदर्शन करने वाला झूमर, झूमर याद होगा आप लोगों को, राजस्थान से हो जाता है। तो इसमें पूछ रहा है क्या, गलत पूछ रहा है, तो ये पहले बी नंबर गलत हो गया, यही आंसर हो गया, राइट। अब सैनिटरी पैड वाला मध्य प्रदेश हो गया। शहीदों को, शहीद अग्निवीरों के लिए कारगिल पैकेज देने की राजस्थान ने घोषणा की थी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखते हैं। अंतःदृष्टि ब्रेल, जो अंधे लोग हैं ब्रेल लिपि का प्रयोग करते हैं, उस आधार पर देखें तो डेबिट कार्ड पहला जो कौन ऐसा बैंक है जिसने ये किया हुआ है, तो आपको हो जाएगा कौन, पंजाब नेशनल बैंक ने किया हुआ है। आंसर क्या हो जाएगा, C number, right. Next question देखते हैं। कृषि और शास्त्रियों का जो बत्तीसवां सम्मेलन पूसा यूनिवर्सिटी नई दिल्ली में आयोजित हुआ था, बात सही है। सम्मेलन का विषय transformation towards sustainable agri food system था। अब इसमें कह रहा है दो कौन जो कथन है असत्य है, यहाँ असत्य पूछ रहा है, दोनों कथन ये सत्य है, तो इस आधार पे कौन हो जाएगा, ना ही एक और ना ही दो, राइट। ये दोनों कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, वित्त वर्ष 2023-24 में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एल्युमिनियम उत्पादक देश बन गया है क्या भारत, राइट। दूसरा पूछ रहा है, राइट। सत्य क्वेश्चन देखना है। विश्व व्यापार संगठन की व्यापारिक सांख्यिकी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में कृषि निर्यात में भारत आठवां स्थान हो गया है। क्या स्टेटमेंट सही है? यह स्टेटमेंट सही है। केंद्रीय ऊर्जा ऊर्जा मंत्रालय ने रिपोर्ट के अनुसार 2024 में नवीकरणीय ऊर्जा में 203 गीगावाट हो गई है। क्या ये तीनों स्टेटमेंट सही है? इस आधार पर कथन क्या हो जाएगा, डी नंबर सही हो जाएगा। भारत का पहला राइस एटीएम कहाँ पे भाई साहब, ओडिशा। ओडिशा है कौन, भुवनेश्वर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ओडिशा राइस एटीएम। प्रधानमंत्री आवास योजना 2.0 की कार्य अवधि वित्त वर्ष 2024-25 से 27-28, जी नहीं 27-28 नहीं, 5 वर्ष का होता है ना, तो ये हो जाएगा आपको 28-29, 2028-29।
स्टेटमेंट गलत है। इसके तहत ग्रामीण शहरों ग्रामीण तथा शहरी दोनों इलाकों में दो दो करोड़, जी नहीं, ग्रामीण में जो किया गया था वो दो करोड़ किया गया था तथा शहरी में एक करोड़ किया गया था, राइट। इस आधार पर देखें तो दोनों स्टेटमेंट गलत है, तो असत्य पूछ रहा है तो दोनों हो, कहाँ हो जाएगा, दोनों हो जाएगा, तो ए और बी दोनों हो जाएगा। हम निम्न निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कल्पा सुवर्णा चावल है, एक किसका चावल की एक किस्म है क्या है कल्पा सुवर्णा, क्या स्टेटमेंट सही है आप लोग बताएंगे। पंजाब राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा सभी फसलों को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदने की, की घोषणा की गई है, क्या स्टेटमेंट सही है? मद्रास उच्च न्यायालय मंदिरों को मंदिरों में रखी जो मूर्तियां होती है जीवित व्यक्ति के रूप में मान्यता प्रदान की, ये स्टेटमेंट सही है, राइट। ये पंजाब के मुख्यमंत्री नहीं, हरियाणा के मुख्यमंत्री जो सैनी साहब, उसने किया हुआ है। सुवर्ण कल्पा और सुवर्णा दो किस्म, एक सौ नौ जो किस्म है जो अधिक प्रोडक्टिविटी देने वाले हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उसकी प्रोत्साहन दिया और उन्हें उद्घाटन किया, तो उसमें ये कल्पा और सुवर्णा भी था। तो कल्पा और सुवर्णा किस चीज के लिए थे, तो वो नारियल के वृक्ष थे, राइट। तो इस आधार पे देखें तो ये स्टेटमेंट गलत है, ये भी स्टेटमेंट गलत है, एक स्टेटमेंट केवल चार सही है। तो इसमें कह रहा है कितने कथन सत्य हैं, तो एक नंबर केवल सतम कथन जो चार है वो सही है। विरासत प्रदर्शनी जो है किस मंत्रालय से संबंधित है? विरासत से समझते सब कोई मारता है भाई, संस्कृति मंत्रालय, जी नहीं, संस्कृति मंत्रालय नहीं, ये कपड़ा मंत्रालय से संबंधित है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। किस राज्य सरकार ने राज्य में प्रजनन दर में कमी को देखते हुए स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने के लिए व्यक्तियों के दो बच्चों के मापदंड को खत्म कर दिया है? भाई साहब भारत में बहुत जो ऐसे राज्य है जो ऐसे ला रहे हैं, राजस्थान भी लाया है, बिहार को भी लाना चाहिए, लेकिन जो ये जनसंख्या यहाँ कम हो रहा है कहाँ पे, तो आपको आंध्र प्रदेश में, तो वहाँ ये पॉलिसी लेकर के आएगा, तो आंसर आंसर क्या हो जाएगा, आंध्र प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब मैथ का हो गया भाई साहब, इसको हम एक्सट्रॉल कर देते हैं, आप लोग इसे बना लीजिएगा, राइट। इस आधार पे हमारा आज का सेशन समाप्त होता है। तो साथियों आपसे अनुरोध है कि इस अगर ये आपको अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और जो प्लेलिस्ट में भावना एजुकेशन के प्लेलिस्ट में जाएंगे और उसमें कोशिश करेंगे कि वो नौ वीडियो देखें क्रम से, Bihar Special आपको एक भी नहीं छूटेगा। चलिए दोस्तों अब रखते हैं, धन्यवाद।